हे गाइस welcome all आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है NEET Pro पे। NEET Pro Unacademy का नंबर वन चैनल है। इसमें top educators हैं, क्वालिटी कंटेंट हाई है, ग्रेटर लर्निंग एक्सपीरियंस है। आप सभी का बच्चों बहुत बहुत स्वागत है Unacademy पे। Unacademy आप सभी को पता है कि इंडिया का ऑनलाइन लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है और मैं हूं Mayur Dubey, ये है मेरी फोटो। मैंने एमएससी बायोटेक्नोलॉजी किया है जामिया हमदर्द न्यू दिल्ली से, 2016 का मैं पास आउट हूँ। मैं मेंटर हूँ सेवरल थाउजेंड NEET एस्पायरेंट्स का, एक्सपीरियंस प्रोफेसर हूँ मैं बॉटनी का, क्योंकि मैंने कोटा, दिल्ली और जयपुर के टॉप इंस्टीट्यूट्स में वर्क किया हुआ है और मेरे जो नोट्स हैं वो क्रिस्टल क्लियर हैं, आपको ये हंड्रेड परसेंट समझ में आएंगे, इसकी गारंटी मैं दे रहा हूँ। क्लियर है बच्चे? आपको क्या करना है, Unacademy Learning App पे आपको जाना है, ठीक है, Unacademy Learning App पे जाना है। इसमें ऑलरेडी थ्री लाख से ऊपर यूजर्स हैं, इसे इंस्टॉल करो। इसमें आपको दिखेगा NEET UG category, इसे आप लोग इस, इसे क्लिक करना, ठीक है। NEET UG category आपको सेलेक्ट करना है। जब आप NEET UG category select करोगे तो इसमें दो तरह का आपको Subscription मिलेगा, प्लस और आइकॉनिक Subscription, ठीक है। दोनों ही Subscription में बच्चे आपका थर्टी आवर्स का लाइव सेशन हर दिन चलेगा। स्ट्रक्चर्ड कोर्स आपका इंग्लिश और हिंदी में अवेलेबल है। सिक्सटी थ्री से ऊपर top educators ऑलरेडी इसमें पढ़ा रहे हैं और न्यू कोर्सेज हर महीने पब्लिश होते रहते हैं, ठीक है। अगर हम लोग प्लस Subscription की बात करें बच्चे, तो प्लस Subscription में क्या हो रहा है, आप अपने एजुकेटर, एजुकेटर के साथ इसमें चैट कर सकते हो, इंगेज हो सकते हो, आप डिस्कशन पार्ट में अपने डाउट्स पूछ सकते हो, आंसर पुलिंग ऑनगोइंग class में होता रहता है, ठीक है। स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज की बात करें तो आपका, आपका यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही चल रहा है स्ट्रक्चर्ड कोर्स, ठीक है। मैं यहाँ पे आपको प्लस और आइकॉनिक के बीच में डिफरेंस बता रहा हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पे पहले मैं प्लस बताऊंगा आपको और इधर फिर मैं आइकॉनिक का बताऊंगा। तो प्लस में क्या-क्या फीचर्स हैं और आइकॉनिक में क्या-क्या फीचर्स हैं, ये दोनों ध्यान से सुनो, ठीक है। देखो बच्चे, तो ये तो चीजें आपकी अवेलेबल हैं। स्ट्रक्चर्ड कोर्स आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही अवेलेबल है। मैं जो भी पढ़ाऊंगा आपका वो बेसिक से स्टार्ट होगा और एडवांस लेवल तक जाएगा, ठीक है। इसकी पूरी गारंटी मैं दे रहा हूं। आपका जो भी मैं तैयार कराऊंगा वो बेसिक से स्टार्ट होगा और एडवांस लेवल तक जाएगा बच्चे। और मैं जो भी आपको बता रहा हूं, जैसे कि मान लो कि मैंने आपका यहाँ पे कुछ आपको बताया कि बच्चे आपको तैयारी इस तरह से करनी है, ठीक है। तो जो बच्चा मुझसे पढ़ रहा है, चाहे वो एवरेज स्टूडेंट है, चाहे वो बिलो एवरेज स्टूडेंट है या फिर एबव एवरेज स्टूडेंट है, इन सभी को हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, इसकी गारंटी मैं दे रहा हूं, ठीक है। लाइव टेस्ट और क्विजेज होते रहते हैं, इसमें आप लोग परफॉर्म करो, ठीक है। आपका परफॉर्मेंस यहाँ पे देखा जाएगा। और अनलिमिटेड अगर एक्सेस की बात करें बच्चे, तो आपने अगर एक Subscription ले लिया है तो सारे live classes को देखो, सारे रिकॉर्डेड कोर्सेज को देखो, आपको कहीं पे भी कोई रोक टोक नहीं है। अगर हम लोग आइकॉनिक Subscription की बात करें तो आपको यहाँ पे एक मिल रहा है पर्सनल कोच। पर्सनल कोच क्या करेगा? पर्सनल कोच आपकी प्रिपरेशन strategy को बताएगा कि आपको प्रिपरेशन कैसे करना है।
स्टडी प्लानर क्या करेगा बच्चे? स्टडी प्लानर जो है वो आपका स्टडी प्लान करेगा। वीकली बेसिस पे बताया कि आपको कैसे प्रोग्रेस हो रहा है, ठीक है। वीकली बेसिस बताया कि आपने कितना प्रोग्रेस किया है, स्टडी प्लानर ये करेगा। और स्टडी प्लान का मतलब क्या है? स्टडी प्लान का मतलब ये है बच्चे कि आप वन वीक में, ठीक है, वन वीक में कितना टाइम आपने फिजिक्स को दिया, कितना केमिस्ट्री को दिया, कितना बॉटनी को दिया और कितना आपने जूलॉजी को दिया, ठीक है। तो ये चीज़ है टाइम मैनेजमेंट। और इसमें आपने कितने चैप्टर्स कर लिए, मान लो कि आपने फिजिक्स के दो चैप्टर कर लिए एक वीक में, दो चैप्टर केमिस्ट्री का कर लिया, दो चैप्टर बॉटनी कर लिया, दो चैप्टर जूलॉजी का कर लिया, ठीक है, तो वन वीक में। तो ये चीज़ आपको ही मैनेज करना है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। अगर टेस्ट एनालिसिस की बात करें तो आपका यहाँ पे इन डेप्थ टेस्ट एनालिसिस हो रहा है, ठीक है। आप कहाँ पे मिस्टेक कर रहे हो ये सारी चीज़ें आपसे बताई जाएँगी और आपको इम्प्रूव किया जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ आपका टाइम मैनेजमेंट भी इम्प्रूव किया जाएगा कि आप अगर मान लो कि NEET एग्जाम देने जा रहे हो, ठीक है, NEET एग्जाम देने जा रहे हो तो वहाँ पे आपने कितना टाइम आपको देना है फिजिक्स को, कितना टाइम केमिस्ट्री को देना है, कितना बॉटनी को देना है, कितना जूलॉजी को देना है सॉल्व करने के लिए, ठीक है। मान लो बॉटनी जूलॉजी को आपने 80 टू 90 मिनट्स दे दिया, ठीक है। <coughs> तो ये चीज़ आपको टाइम मैनेजमेंट करना है कि कैसे मैनेज करना है। और जितने भी बेनिफिट्स हैं प्लस के, यानी कि प्लस में जितना भी मैंने आपको बेनिफिट पीछे दिखाया है, ये सारे बेनिफिट्स, ये सारे बेनिफिट्स जो हैं ये आपके ऑलरेडी इसमें इंक्लूडेड हैं आइकॉनिक में, ठीक है। बस यहाँ पे एक्स्ट्रा में आपको क्या मिल रहा है, एक पर्सनल कोच जो कि आपका ओवरऑल स्ट्रेटेजी प्लान करेगा कि आपको तैयारी कैसे करनी है। क्लियर है बच्चे? अब देखो यहाँ पे जो प्लस का पार्ट है और आइकॉनिक का पार्ट है, यहाँ पे हम लोग एक ओवरव्यू देख सकते हैं। देखो जैसे आपका यहाँ पे है इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स, यहाँ पे आपके भी इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स हैं। इंटरेक्टिव live classes यहाँ पे भी चल रही हैं, इंटरेक्टिव live classes यहाँ पे भी चल रही हैं आपकी। स्ट्रक्चर्ड कोर्स और पीडीएफ यहाँ पे भी अवेलेबल है, स्ट्रक्चर्ड कोर्स और पीडीएफ यहाँ पे भी अवेलेबल है। लाइव टेस्ट और क्विजेज यहाँ पे भी हो रहे हैं बच्चे आपके, लाइव टेस्ट और क्विजेज यहाँ पे भी हो रहे हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे हर तरह का बेनिफिट मिल रहा है, ठीक है। इतना पार्ट तो आपका है ही, लेकिन साथ ही में आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा में मिल रहा है personal coach, study planner, expert guidelines, test analysis, ये आपको एक्स्ट्रा में मिल रहा है यहाँ पे। क्लियर है? अब देखो बच्चे, ये है आपका आइकॉनिक का Subscription का पार्ट, ये आइकॉनिक का पार्ट है। आइकॉनिक के पार्ट में क्या होगा, आइकॉनिक के पार्ट में आपको ये बताया जा रहा है कि सिक्स मंथ का, ठीक है, अगर आप देखते हो तो सिक्स मंथ में आपको कितना वर्क करना है, ठीक है। तो सिक्स मंथ का अगर आप देखो कितना आपको वर्क करना है, छः महीने वर्क करने हैं, छः महीने तैयारी करना है, ठीक है, क्योंकि छः महीने ही बचे हुए हैं, मई में ही एग्जाम होगा, ये आप सभी जानते हो, मई ट्वेंटी ट्वेंटी वन में ही एग्जाम होगा, ठीक है। और इसका जो फीस लग रहा है वो है आपका थर्टी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड, ठीक है। अगर आपको तैयारी अच्छे से करनी है, क्योंकि आप जानते हो कि यहाँ पे बेस्ट Teachers हैं जो कि आपको पढ़ा रहे हैं यहाँ पे, और ये रेफरल कोड है मेरा MD100, ये कोड आपको यहाँ पे यूज़ करना है। MD100 code use करोगे 10% आपका डिस्काउंट हो जाएगा, ठीक है। और 10% ऑफ होने के बाद ये प्राइस लिखी गई है। क्लियर है बच्चे, ये 10% ऑफ होने के बाद प्राइस लिखी गई है। ऐसे ही 12 मंथ्स का जो Subscription प्लान है, जो बच्चे 12 class में हैं वो 12 मंथ वाला ले लें, इनको पड़ जाएगा ये 58,500 का। जो बच्चे 24 मंथ्स का लेना चाहते हैं उनको पड़ जाएगा ये 90,000 रुपीज़ का, ठीक है। तो इस तरह से आपका बाइफर्केटिंग है, तो आप लोग इसको आराम से अपना देख लो, ठीक है। अब आ जाते हैं हम लोग आइकॉनिक Subscription, प्लस Subscription पे। प्लस Subscription जो बच्चे ड्रॉपर हैं, अच्छा चलो मैं एक चीज़ और बता देता हूँ बच्चे, देखो आइकॉनिक Subscription किसको लेना चाहिए, किसके लिए ये मस्ट है। आइकॉनिक Subscription 3 लोगों को जरूर लेना चाहिए। पहला जो फर्स्ट टाइम ड्रॉपर है, ठीक है, जो फर्स्ट टाइम ड्रॉपर है। दूसरा जो आपका 12th class में है, ठीक है, और तीसरा बच्चे, तीसरे जो यानी कि 11th class में है। आ रही बात समझ में? जो 11th class में है उसे लेना चाहिए, 12th class वाले को लेना चाहिए और फर्स्ट टाइम ड्रॉपर को लेना चाहिए। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ? ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ बच्चे क्योंकि आप नए हो, ठीक है, और आपको एक डायरेक्शन चाहिए होगा, एक पर्सनल कोच चाहिए होगा जो कि आपकी प्रिपरेशन स्ट्रेटजी को बताए कि आपको प्रिपरेशन कैसे करना है। आ रही बात समझ में? तो ये आपको करना है। इसी नाते सुबह शाम सोते जागते हंसते खोलते, हंसते खेलते कूदते आपको बस एक ही चीज याद रखना है, MD100। MD मतलब Mayur Dubey, 100 मतलब ये 100% वर्क करेगा और सीधे आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा, 10% ऑफ हो जाएगा आपका। क्लियर है? और ये यूनिवर्सल कोड है, Unacademy से आपका कोई भी अंधु बंधु कोई भी हो, ठीक है, अगर वो आपका तैयारी कर रहा है Unacademy से, उसको श्योरली यहाँ पे डिस्काउंट मिलेगा 10% अगर वो मेरा कोड यूज करता है तो। ठीक है बच्चे, अब देखो यहाँ पर है आपका प्लस का पार्ट। प्लस के पार्ट में क्या हो रहा है बच्चे, प्लस के पार्ट में आपको यहाँ पे देखो अगर 12 मंथ्स का देखें हम लोग, 1 ईयर का देखें तो आपको ये पड़ जाएगा 34,650 का। अगर 24 मंथ्स का देखें बच्चे तो आपको ये पड़ जाएगा 50,400 रुपीज़ का। ठीक है, तो देखो ये ध्यान से सुनो, जो बच्चे 11th class में हैं, अपना थोड़ा बहुत लो है इनकम पेरेंट्स का, ठीक है, और इकोनॉमिकली लो है वो, तो उनको ये भी ले सकते हो आप। ठीक है, ये आपको बस इक्कीस सौ रुपये पर मंथ पड़ रहा है। ठीक है, इक्कीस सौ रुपये पर मंथ पड़ रहा है और 2100 में ही बच्चे आप अपना फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी 2 साल तक प्रिपरेशन आराम से कर सकते हो। आ रही बात समझ में? तो ये 11th class वाले ये ले ले, 12th class वाले ये ले ले, और जो ड्रॉपर्स हैं वो अपना इनमें से कोई भी ले सकते हैं। ठीक है, ड्रॉपर्स अपने हिसाब से देख सकते हैं।
चलो, अल्फा अचीवर बैच स्टार्ट हुआ है NEET 2021 के लिए, स्टार्ट हुआ है 15 दिसंबर को, इसे आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। अल्फा अचीवर बैच में अमित गुप्ता सर हैं, प्रतीक जैन सर हैं, अजय कुमार मिश्रा सर हैं, शुभकरण चौधरी सर हैं, रमेश शारदा सर हैं और संदीप नोदियाल सर हैं, ठीक है। अमित गुप्ता सर जूलॉजी की फैकल्टी है, इनका 19 ईयर का एक्सपीरियंस है। <clears throat> ये संदीप नोदियाल सर हैं, इनका 10 ईयर का एक्सपीरियंस है बच्चे। रमेश शारदा सर, इनका 20 ईयर का एक्सपीरियंस है। अजय कुमार मिश्रा सर का 10 ईयर का एक्सपीरियंस है। शुभकरण चौधरी सर का 10 ईयर का एक्सपीरियंस है बच्चे, और प्रतीक जैन सर का भी 8 ईयर का एक्सपीरियंस है। क्लियर है? ये जो पहल बैच बच्चे स्टार्ट हुआ है आपका फॉर NEET 2021 के लिए, ये स्टार्ट हुआ है 21 दिसंबर को, ठीक है। इसे आप लोग देख सकते हो, ये टॉपर्स बैच है। इसमें पंकज तलवार सर हैं, प्रदीप चित्तौड़िया सर हैं, आशीष दीवान सर हैं, डॉक्टर एस के सिंह हैं और सौरभ शर्मा सर हैं, ठीक है। पहल बैच में बच्चे top educators हैं, आप इनसे भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। अभी अभ्यास बैच आपका स्टार्ट हुआ है। अभ्यास बैच में बच्चे आपका ये 23 दिसंबर को स्टार्ट हुआ है, ठीक है। इसमें भी top educators हैं, इसमें अनमोल शर्मा सर हैं, गौरव वर्मा सर हैं, पंकज तलवार सर हैं और, और शशि प्रकाश सिंह सर हैं, ठीक है। ये जो बच्चे अभ्यास बैच है आपका NEET 2021 के लिए जो स्टार्ट हुआ है, ये आपका, आपका 23 दिसंबर को स्टार्ट हुआ है। क्लियर है? ये Unacademy कॉम्बैट है, आपको क्या करना है बच्चे, इस बार जो Unacademy कॉम्बैट हो रहा है वो 27 दिसंबर को हो रहा है। आ रही बात समझ में? 27 दिसंबर को हो रहा है, तो सारे बच्चे रेडी रहना, सुबह 11 बजे होगा ये, ठीक है, कॉन्टेस्ट। <coughs> अब Unacademy कॉम्बैट है क्या, ये मैं आपको डिटेल में बताता हूँ, ध्यान से सुनना। <clears throat> इसमें बच्चे क्विजेज होते हैं, ठीक है, और ये जो क्विजेज होते हैं ये टॉप लेवल के क्विजेज होते हैं, ठीक है। इसमें जो क्वेश्चंस होते हैं वो टॉप लेवल के क्वेश्चंस होते हैं। टोटल आपके 28 क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है, 28 क्वेश्चन रहेंगे, और ये बेस्ट क्वेश्चन होंगे क्योंकि आपके बेस्ट Unacademy एजुकेटर्स ने इसे तैयार किया है। ये जो 28 क्वेश्चन है बच्चे, ये आपको डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली NEET एग्जाम में फायदा करेंगे ही करेंगे। आ रही बात समझ में? NEET एग्जाम में आपको फायदा करेंगे ही करेंगे। और ये जो 28 क्वेश्चन है इसको आपको क्या करना है, ये जो 28 क्वेश्चन है, ठीक है, इसे आपको क्या करना है, इसे आपको बच्चे, ठीक है, इसमें से 7 क्वेश्चन आएगा आपका फिजिक्स से, 7 क्वेश्चन आएगा बच्चे आपका केमिस्ट्री से, 7 क्वेश्चन आएगा जूलॉजी से, और 7 क्वेश्चन आएगा बच्चे आपका बॉटनी से। क्लियर है? टोटल आपके 28 क्वेश्चन हो गए हैं। ये जो 28 क्वेश्चन है ये लेवल के क्वेश्चंस हैं, टॉप ग्रेड के क्वेश्चंस हैं, ठीक है, ये टॉप ग्रेड के क्वेश्चंस हैं। क्लियर है? <clears throat> और आपको ज्वाइन कैसे करना है मैं ये बता देता हूं। सबसे पहले बच्चे आपको Unacademy Learning App पे जाना होगा, ठीक है। सबसे पहले आपको Unacademy Learning App पे जाना होगा। जब आप जैसे ही यहाँ पे जाओगे फिर आपको <laughs> अपने आप को रजिस्टर करना होगा, ठीक है, अपने आप को रजिस्टर कर लो। फिर बच्चे आपको यहाँ पे दिखेगा NEET यूजी कैटेगरी, ठीक है, NEET यूजी कैटेगरी को सिलेक्ट करना। फिर आपको फोर्थ स्टेप पे दिखेगा टेस्ट ऑप्शन, ठीक है, टेस्ट ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। फोर्थ स्टेप पे आपको दिखेगा टेस्ट ऑप्शन। जैसे ही टेस्ट ऑप्शन पे क्लिक करोगे आप, आपको यहाँ पे कॉम्बैट करके दिखेगा, ठीक है, यहाँ पे आपको कॉम्बैट करके दिखेगा। ये हो गया बच्चे आपका fifth step, this is a fifth step, ठीक है। जो कॉम्बैट है बच्चे, <clears throat> इसमें आपको तीन ऑप्शन दिखेगा कॉम्बैट में, ठीक है। कॉम्बैट में आपको तीन ऑप्शन दिखेगा। पहला होगा फॉर इलेवेंथ class, ठीक है। पहला क्या होगा बच्चे, फॉर इलेवेंथ class. दूसरा होगा बच्चे फॉर ट्वेल्थ class, ठीक है। दूसरा क्या होगा बच्चे, फॉर ट्वेल्थ class. और तीसरा होगा बच्चे आपका ये फॉर थर्टीन class, ठीक है। तीसरा क्या होगा, फॉर थर्टीन class, ठीक है। जो बच्चे इलेवेंथ class में हैं वो अपना इलेवेंथ class में जाके अप्लाई कर लेंगे, जो बच्चे ट्वेल्थ class में हैं वो ट्वेल्थ class में जाके अप्लाई कर लेंगे, और जो बच्चे ड्रॉपर हैं वो अपना थर्टीन class में चले जाएंगे, ठीक है। ड्रॉपर बच्चे अपना थर्टीन class में चले जाकर के अप्लाई कर लेंगे, ठीक है। और अप्लाई करने के बाद बच्चे आपसे साइन इन कोड मांगेगा, ठीक है। इसमें आपसे इनवाइट कोड या फिर साइन इन कोड मांगेगा। तो साइन इन कोड मैं आपको बता देता हूँ साइन इन कोड क्या है। साइन इन कोड है मेरा बच्चे MD100, clear है। इसको हमेशा याद रखना, MD100 sign in code है, ठीक है। चलो अब मैं बता देता हूँ बच्चे, देखो जितना ज्यादा आपका स्कोर आएगा उतनी ही ज्यादा आपकी एक्यूरेसी लेवल बढ़ेगी। आ रही बात समझ में? जितना ज्यादा एक्यूरेसी लेवल बढ़ाओगे उतना ही ज्यादा आपका NEET एग्जाम में होने के चांसेस हैं। आ रही बात समझ में बच्चे? लीडर बोर्ड आपको हर क्वेश्चन के बाद दिखाया जाएगा, ठीक है। आपका बच्चे यहाँ पे देखो बिगनर्स हैं, नोवाइस है, एक्सपर्ट है, मास्टर है, लेजेंड है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे मास्टर लेवल पे भी दिखाया जा रहा है, आपका परफॉर्मेंस जो है वो मास्टर पे भी बताया जाएगा, क्लियर है। ओवरऑल आपकी रेटिंग बताई जाएगी बच्चे यहाँ पे, ओवरऑल रेटिंग क्या है आपकी, अवार्ड्स भी आपको यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। अवार्ड्स भी आप गेन कर रहे हो यहाँ पे। और जो क्वेश्चंस होंगे बच्चे ये चैलेंजिंग क्वेश्चंस होंगे, फन लविंग क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। जैसे राहुल ने बच्चे आपका 90% लर्नर से यहाँ पे बेटर परफॉर्म किया है, ठीक है, राहुल ने। और यहाँ पे जैसे मान लो कि क्वेश्चन वन है, ठीक है, क्वेश्चन वन है, इसमें आपका आंसर सी सही है, लेकिन सी क्या था, गलत हो गया, आपका आंसर इसमें बी सही था। तो बच्चे आपको यहाँ पे डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशंस भी मिल रहे हैं, क्लियर है। आपको यहाँ पे डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशंस मिल रहे हैं, तो आप लोग इसमें भी देख सकते हो, और वही top educators के द्वारा। ये class 11 का कॉन्टेस्ट था, इसमें पचास हजार बच्चे लाइव हो चुके हैं, ठीक है। इस तरह से आपको शो ऑफ होगा। ये बच्चे आपका थर्ड कॉन्टेस्ट है, ठीक है, और 27 दिसंबर को होने वाला है। आ रही बात समझ में? तो सारे बच्चे अपने कवर की पेटी बांध लेंगे और इसको ध्यान रखेंगे, क्लियर है। सुबह ग्यारह बजे होगा बच्चे ये, और ये फॉर class इलेवेंथ, ठीक है, class इलेवेंथ के लिए होगा, ठीक है। इलेवेंथ class में जो बच्चे हैं वो फॉर class इलेवेंथ में जाकर के इनरोल कर जाएंगे। जो बच्चे ट्वेल्थ class में हैं वो अपना ट्वेल्थ class में जाकर के इनरोल कर जाएंगे। और जो बच्चे थर्टीन class में हैं, यानी कि जो बच्चे ड्रॉपर हैं, ठीक है, जो बच्चे ड्रॉपर हैं वो अपना थर्टीन class में जाकर के इनरोल कर जाएंगे, क्लियर है। और इनरोल होने के लिए बच्चे आपसे यहाँ पे इनवाइट कोड या फिर साइन इन कोड मांगेगा, ठीक है। इनरोल होने के लिए आपसे यहाँ पे इनवाइट कोड मांगेगा या फिर साइन इन कोड मांगेगा। इनवाइट कोड है मेरा, ठीक है, इनवाइट कोड मैं आपको बता देता हूँ, इनवाइट कोड मेरा है बच्चे MD100, clear है। MD100 <laughs> मेरा इनवाइट कोड है, जिसका बच्चे रैंक वन से रैंक थ्री का तक हम लोग देखेंगे। अगर वन, वन मंथली, मंथली जो Unacademy का Subscription है ये, ठीक है, अमेजन का गिफ्ट भी आपको मिलेगा। अगर आपका फर्स्ट रैंक से अगर, अगर थर्ड रैंक तक आता है तो आपको मंथ, वन मंथ का Unacademy Subscription मिल सकता है, या फिर आपको अमेजन के गिफ्ट मिल जाएंगे, ठीक है, इक्विवेलेंट। रैंक फोर से रैंक फिफ्टी तक जिस जिन बच्चों का आता है, ठीक है, उनको वन थाउजेंड का अमेजन वाउचर मिलेगा।
सिक्सटी मिनट्स का सेशन होगा बच्चे, ठीक है, सिक्सटी मिनट्स का सेशन होगा और ये टोटल आपसे अट्ठाईस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। आपके कॉन्टेस्ट जो है वो आपका इलेवन, ट्वेल्व और थर्टीन का होगा। चार सेक्शंस होंगे आपके टोटल। इसमें आपका आ जाएगा बॉटनी, जूलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, ठीक है। नीट स्कोरिंग होगा ये बच्चे, फोर्टनाइटली कॉन्टेस्ट है, अल्टरनेट संडेज को कराया जाएगा। <clears throat> ये ओवरऑल सिलेबस है बच्चे, ठीक है, ये आपका ओवरऑल सिलेबस है। ओवरऑल सिलेबस जो होता है ये बॉटनी का सिलेबस है, मैं बता देता हूँ। जूलॉजी का भी सिलेबस बता देता हूँ। जूलॉजी में आपका जो इलेवेंथ class के बच्चे हैं वो ध्यान से सुने। जूलॉजी में बच्चे आपका excretion, chemical coordination and integration से क्वेश्चन बनेगा। बॉटनी में बच्चे आपका स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन, मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट से क्वेश्चन बनेगा। और फिजिक्स में बच्चे आपका work, energy, power, centre of mass and linear momentum से क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। और केमिस्ट्री में बच्चे आपका chemical bonding, stereochemistry, isomerism, chemical equilibrium से क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। अब मैं class ट्वेल्व के बारे में बता देता हूं, सारे बच्चे ध्यान से सुनेंगे जो class ट्वेल्थ में हैं। जूलॉजी में बच्चे आपका ह्यूमन रिप्रोडक्शन, ठीक है, रिप्रोडक्टिव हेल्थ से क्वेश्चन बनेगा। बॉटनी में genetic genetics and evolution, inheritance and variation से क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। फिजिक्स में बच्चे आपका मैग्नेटिक फील्ड और मैग्नेटिक फोर्सेस से क्वेश्चन बनेगा। और केमिस्ट्री में coordination compounds, chemical bonding, solution, solid state and phenol से क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। ऐसे ही थर्टीन class में जो बच्चे हैं उनके लिए बता देता हूं मैं। आपका बच्चे थर्टीन class में बॉडी फ्लूइड्स एंड सर्कुलेशन से क्वेश्चन बनेगा, इवोल्यूशन से क्वेश्चन बनेगा, ह्यूमन रिप्रोडक्शन से क्वेश्चन बनेगा, रिप्रोडक्टिव हेल्थ से क्वेश्चन बनेगा, genetics and evolution, inheritance and variation से क्वेश्चन बनेगा आपका, और प्लांट kingdom से क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। फिजिक्स में जो बच्चे हैं थर्टीन class में उनका वर्क, एनर्जी एंड पावर, ठीक है, law of motion and friction, uniform circular motion से क्वेश्चन बनेगा। Alkenes and alkynes, halides, radical reaction, ठीक है, coordination compounds, chemical bonding, alkanes and alkyl, electrochemistry, redox reaction, ठीक है, आपका इससे क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है, जो बच्चे ड्रॉपर में हैं। <clears throat> और ये है बच्चे आपका साइन इन कोड या फिर इनवाइट कोड आपको यूज करना होगा। इनवाइट कोड क्या है, MD100 है, क्लियर है। इनवाइट कोड जो आपका आ रहा है बच्चे वो है आपका MD100, क्लियर है बच्चे। चलो अब हम लोग शुरू कर देते हैं प्लांट kingdom, ठीक है। प्लांट kingdom से बच्चे ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। अगर 2015 की बात करें तो फोर क्वेश्चन आया हुआ है, 2016 में आपका चार क्वेश्चन आया हुआ है, 2017 में भी आपका चार क्वेश्चन आया हुआ है। अगर 2018 और 19 की बात करें तो इस समय जो था आपका ये दो दो क्वेश्चन आए हुए थे, ठीक है। अगर हम लोग 2020 की बात करें तो ये जो डाटा है वो अप्रॉक्स आपके थ्री क्वेश्चंस आए हुए हैं, ठीक है, 2020 में। और 2021 में यानी कि आपके तीन से चार क्वेश्चन आने के चांसेस पूरे पूरे हैं, क्योंकि आपका जानते हो कि 18-19 में कम ही आया था क्वेश्चन, और जबकि इससे चार क्वेश्चन आते ही आते हैं। आ रही बात समझ में? तो आपका तीन से चार क्वेश्चन जरूर बनेगा आपका, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंस ये भी रखता है चैप्टर।
तो इसलिए आप लोग थोड़ा सा बस शांति से सुनना, जो भी मैं पढ़ाऊंगा उससे बाहर नहीं बनेगा क्वेश्चन, ठीक है। मैं ये फिर से बता देता हूँ आप लोगों को, तो ध्यान से सुनिए मुझे। देखो classification ऑफ प्लांट kingdom सबसे पहले हम लोग देखेंगे, उसके बाद फिर Classification System देखेंगे, फिर अर्ली Classification System देखेंगे, फिर आर्टिफिशियल Classification System को देखेंगे, फिर नेचुरल Classification System को देखेंगे, फिर फाइलोजेनेटिक Classification System को हम लोग देखेंगे, ठीक है। चलो इसमें शुरू कर देते हैं बच्चे हम लोग। सबसे पहला classification of plants, plant kingdom, ठीक है। Classification ऑफ प्लांट kingdom, सबसे पहले प्लांट kingdom होता क्या है इसको जानो, ठीक है। Plant kingdom represent group of organism, group of producers, group of organisms which contain chlorophylls, ठीक है। <clears throat> तो ध्यान से देखो बच्चे, जो प्लांट kingdom है ये रिप्रेजेंट करता है, it represents, it represents group of organisms, ठीक है, ग्रुप ऑफ organisms, <coughs> यानी कि आप ये भी बोल सकते हो ग्रुप ऑफ प्रोड्यूसर्स, ठीक है, ग्रुप ऑफ प्रोड्यूसर्स, क्योंकि आप जानते हो प्लांट क्या है, प्रोड्यूसर्स हैं, ठीक है। विच कंटेन क्लोरोफिल, जो क्या कंटेन करता हो, विच कंटेन क्लोरोफिल, जो कंटेन करता हो क्लोरोफिल को, क्योंकि क्लोरोफिल रहेगा तभी आपका फूड का सिंथेसिस होगा, जब फूड रहेगा बच्चे तभी आप जानते हो ये प्रोसेस है आपका फोटोसिंथेसिस का। आ रही बात समझ में? अब देखो classification ऑफ प्लांट kingdom में आ जाते हैं। जो classification है प्लांट kingdom का, इसमें हम लोगों ने दो कैटेगरीज में डिवाइडेड किया है, ठीक है। Classification जो है प्लांट kingdom का, इसमें हमने दो कैटेगरी को इन्वॉल्व किया हुआ है। सबसे पहला हो गया आपका, ठीक है, इसमें टू सब किंगडम्स आते हैं, टू सब kingdom आता है प्लांट kingdom में, दो सब kingdom में हमने डिवाइड किया दो कैटेगरीज में। पहला हो गया बच्चे क्रिप्टोगैम, पहला क्या हो गया, क्रिप्टोगैमी, ठीक है। और दूसरा क्या हो गया बच्चे, दूसरा हो गया आपका फेनेरोगैमी, दूसरा आपका हो गया फेनेरोगैमी, क्रिप्टोगैमी और फेनेरोगैमी, ठीक है, ये दो तरह के आपके इसमें हो गए। अब जो क्रिप्टोगैमी होता है बच्चे, ये ध्यान से सुनना, क्रिप्टोगैमी जो होता है ये एम्बेडेड होता है, एम्बेडेड सेक्स ऑर्गन। क्रिप्टोगैमी क्या होता है, ये एम्बेडेड सेक्स ऑर्गन्स होते हैं, that is sex organs that is sex organs are not visible. Sex organs क्या है इसमें, विजिबल नहीं है, आर नॉट विजिबल, ठीक है। तो क्रिप्टोगैमी क्या हो गया आपका, क्रिप्टोगैमी हो गया बच्चे आपका एम्बेडेड सेक्स ऑर्गन्स, यानी कि सेक्स ऑर्गन्स जो है वो विजिबल नहीं है इसमें, ठीक है। और आपका यहाँ पे देखो seed and flowers formation absent, इसमें क्या होता है, सीड और फ्लावर्स का फॉर्मेशन, फ्लावर्स का फॉर्मेशन यानी कि सीड और फ्लावर का जो फॉर्मेशन होगा वो क्या होगा यहाँ पे, एब्सेंट होता है, ठीक है। यानी कि ये आपके सेक्स ऑर्गन को कैरी करेंगे, ठीक है, लेकिन सेक्स ऑर्गन इसमें आपका विजिबल नहीं होगा, क्लियर है। इसमें एम्बेडेड होता है सेक्स ऑर्गन, ठीक है। लेकिन बच्चे जो फेनरोगैम होता है इसमें आपका एक्सपोज्ड होता है, फेनरोगैम में आपका एक्सपोज्ड सेक्स ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इसमें आपका एक्सपोज्ड सेक्स ऑर्गन्स होगा, क्लियर है। यानी कि सेक्स ऑर्गन्स जो होंगे वो क्या होंगे, विजिबल होंगे। सेक्स ऑर्गन्स जो होते हैं, सेक्स ऑर्गन्स वो यहाँ पे आपके विजिबल होंगे, क्लियर है, विजिबल होंगे, ठीक है। सीड फॉर्मेशन, अगर हम लोग सीड फॉर्मेशन की बात करें, ठीक है, अगर हम लोग बात करें बच्चे सीड फॉर्मेशन की, इसमें इन एनजीओ एंड जिम्नोस्पर्म, ठीक है, तो एनजीओ और जिम्नोस्पर्म दोनों में ही सीड फॉर्मेशन क्या होता है, प्रेजेंट होता है। एंड फ्लावर्स, और जो फ्लावर्स हैं, ठीक है, फ्लावर्स फॉर्मेशन, ये क्या होगा बच्चे, flowers formation present in angiosperm. जो फ्लावर का फॉर्मेशन होगा वो कहाँ पे प्रेजेंट होगा, एंजियोस्पर्म में, ठीक है। लेकिन सीड का फॉर्मेशन क्या होता है फेनरोगैम्स में, एनजीओ और जिम्नो दोनों में ही प्रेजेंट होता है। ये ध्यान से सुनो, सीड फॉर्मेशन जो होता है एनजीओ और जिम्नो में, ये दोनों में प्रेजेंट होता है, लेकिन जो फ्लावर का फॉर्मेशन है वो सिर्फ आपका एंजियोस्पर्म्स में प्रेजेंट है, ठीक है। इसमें एक्सपोज सेक्स ऑर्गन्स होंगे, यानी कि सेक्स ऑर्गन्स विजिबल होंगे, ठीक है। <coughs> देखो बच्चे, ये जो फेनरोगैम्स हैं, ठीक है, ये जो फेनरोगैम्स हैं <coughs> इसके जो मेंबर्स हैं, फेनरोगैम्स के गैमी के जो मेंबर्स हैं, ये प्रोड्यूस करते हैं सीड्स को। ये प्रोड्यूस करते हैं किसको, सीड को। जब सीड को प्रोड्यूस करेंगे बच्चे तो इस नाते हम लोग इसको क्या बोल देते हैं, स्पर्मेटोफाइट्स, ठीक है, स्पर्मेटोफाइट्स इसलिए बोल देते हैं। फेनेरोगैम्स के जो मेंबर्स होते हैं ये प्रोड्यूस करते हैं सीड्स को, इसलिए हम लोग इसको बोल देते हैं स्पर्मेटोफाइट्स। क्लियर है बच्चों? इसलिए हम लोग इसको क्या बोल देते हैं, स्पर्मेटोफाइट्स। आ रही है बात समझ में आप लोगों को? चलो अब नेक्स्ट पे चलते हैं।
<coughs> अब नेक्स्ट पे चलते हैं बच्चे, नेक्स्ट class देखते हैं। देखो जो आपका, देखो तीन division होता है, ठीक है। अगर हम लोग क्रिप्टोगैम्स को डिवाइड करें, ठीक है, अगर हम लोग क्रिप्टोगैम्स को डिवाइड करें बच्चे, ठीक है, ये तीन कैटेगरीज में डिवाइड होता है, थ्री कैटेगरीज, ठीक है, थ्री कैटेगरीज में डिवाइड होता है। ऐसे ही जो आपका फेनरोगैम्स है, फेनरोगैम्स में आपके टू कैटेगरीज आ जाते हैं, इसमें आपके टू कैटेगरीज आ जाएंगे। अब ध्यान से देखो, नेक्स्ट पेज पे हम दिखाते हैं आपको। अगर हम लोग क्रिप्टोगैम्स को डिवाइड करें, ठीक है, मैंने बताया था ना इसमें तीन कैटेगरीज आ जाएंगे, थ्री कैटेगरीज, इसमें थ्री कैटेगरीज आ जाएगा आपका क्रिप्टोगैम्स में, क्रिप्टो में आपका थ्री कैटेगरीज आ जा रहा है, ठीक है। और जो आपका टू कैटेगरीज होगा, टू कैटेगरीज ये कहाँ पे आ रहा है बच्चे आपका, जो दो कैटेगरीज आ रहे हैं ये आ रहे हैं आपके फेनेरोगैम्स में, ठीक है, ये आपके आ रहे हैं फेनेरोगैम्स में, क्लियर है। अब देखो ध्यान से, ये ध्यान से सुनो बच्चों, <coughs> थ्री कैटेगरीज में आपका क्या क्या आ जाएगा, पहला आ जाएगा आपका थैलोफाइटा, ठीक है, इसमें ए आ जाएगा आपका थैलोफाइटा, फॉर एग्जाम्पल एल्गी, थैलोफाइटा आ गया जिसमें आपका मैंने बता दिया एग्जाम्पल एल्गी। दूसरा जो है बच्चे आ जाएगा आपका ब्रायोफाइटा, ठीक है, दूसरा क्या आ जाएगा आपका ब्रायोफाइटा, और तीसरा आ जाएगा टेरिडोफाइटा, तीसरा आ जाएगा बच्चे टेरिडोफाइटा। आ रही बात समझ में? देखो तीन कैटेगरीज हैं, ठीक है, कौन कौन से, पहला थैलोफाइटा जो कि आपका एल्गी में होगा थैलोफाइटा, ठीक है, थैलस आ रहा समझ में, ऐसे ही होगा। फिर ब्रायोफाइटा में डिवाइड किया गया और टेरिडोफाइटा में डिवाइड किया गया, ठीक है। और जो आपके ये टू कैटेगरीज जो फेनरोगैम्स के हैं इसको डिवाइड किया गया, पहला जिम्नोस्पर्मी यानी कि जिम्नोस्पर्म्स में, जिम्नोस्पर्मी में डिवाइड किया गया, ठीक है। और दूसरा जो डिवाइड किया गया बच्चे वो था आपका एंजियोस्पर्मी, दूसरा किसमें डिवाइड किया गया, एंजियोस्पर्मी में डिवाइड किया गया, दूसरा डिवाइड किया गया एंजियोस्पर्मी में, ठीक है। अब देखो ध्यान से, देखो यहाँ पे आपका थोड़ा टोटल आपके तीन क्लासेस हैं, ठीक है, थ्री क्लासेस होते हैं थैलोफाइटा में। कौन कौन से थ्री क्लासेस? थ्री क्लासेस की बात कर लेते हैं थैलोफाइटा में, ठीक है। मैं यहाँ पे ब्लू पेन ले लेता हूँ, उससे विजिबिलिटी ज़्यादा क्लियर होगी, ठीक है। थ्री क्लासेस कौन कौन से हैं? पहला हो गया बच्चे क्लोरोफाइसी, क्लोरोफाइसी ये आसमानी कलर मिल गया। क्लोरोफाइसी जो होता है वो आपका किस कलर का होता है? ग्रीन कलर का होता है ये, यानी कि ग्रीन एल्गी की बात कर रहा है। क्लोरोफाइसी जो होगा वो ग्रीन एल्गी की बात कर रहा है, ठीक है। दूसरा हो गया बच्चे आपका फेनरोफाइ, फियोफाइसी। दूसरा क्या हो गया बच्चे आपका? फियोफाइसी, ठीक है। और तीसरा फिजियोफाइसी मतलब हो गया आपका ब्राउन एल्गी। फियोफाइसी मतलब क्या हो गया आपका? ब्राउन एल्गी। तीसरा हो गया बच्चे आपका रोडोफाइसी। तीसरा हो गया आपका रोडोफाइसी, ठीक है। रोडोफाइसी में क्या आ गया आपका? रेड एल्गी। रोडोफाइसी में क्या आ गया आपका? रेड एल्गी, ठीक है। तो देखो एक तो हो गया क्लोरोफाइसी ग्रीन एल्गी, दूसरा हो गया फिनरो, ए, फियोफाइसी ब्राउन एल्गी, तीसरा हो गया रोडोफाइसी रेड एल्गी, ठीक है। ऐसे ही तीन क्लासेस में हम यहाँ पे भी डिवाइड करेंगे ब्रायोफाइटा को, थ्री क्लासेस इन ब्रायोफाइटा, ठीक है। फर्स्ट is, first is Hepaticopsida, पहला क्या होगा? हिपैटिकॉप्सिडा होगा। दूसरा क्या होगा बच्चे? दूसरा होगा आपका एंथोसिरोटॉप्सिडा, एंथोसिरोटॉप्सिडा। दूसरा होगा बच्चे एंथोसिरोटॉप्सिडा। तीसरा हो जाएगा बच्चे आपका ब्रायोप्सिडा, तीसरा हो जाएगा आपका ब्रायोप्सिडा, तीसरा हो जाएगा ब्रायोप्सिडा। टेरिडोफाइटा में देख लो थ्री क्लासेस में, इसमें भी थ्री क्लासेस होगा टेरिडोफाइटा में। पहला हो जाएगा, नहीं टेरिडोफाइटा में आपके चार क्लासेस होंगे, ठीक है, थ्री नहीं होंगे, इसमें आपके चार क्लासेस होंगे। पहला हो जाएगा आपका इसमें, पहला हो जाएगा आपका इसमें सिलोप्सिडा, ठीक है, सिलोप्सिडा। दूसरा हो जाएगा बच्चे आपका इसमें लाइसोप्सिडा, दूसरा हो जाएगा आपका लाइसोप्सिडा। तीसरा हो जाएगा बच्चे आपका इसमें स्फिरोप्सिडा, तीसरा हो जाएगा आपका स्फिरोप्सिडा। और चौथा हो जाएगा टेरोप्सिडा, ठीक है। यानी कि आपके जो क्लासेस ये जो बता रहा हूं मैं, ठीक है, देखो मैं एक बार फिर से बता देता हूं आप लोग को, हाईलाइट करके बता देता हूं हाईलाइटर से, ठीक है। अभी मैं हाईलाइटर से भी बता देता हूं सारी चीजें। अभी देखो जिम्नोस्पर्म्स में आपके यहाँ पे थ्री क्लासेस हो जाएंगे, यहाँ पे भी आपके थ्री क्लासेस हैं जिम्नोस्पर्म्स में भी। पहला हो जाएगा इसमें आपका साइकेडोप्सिडा। देखो बच्चे ये थोड़ा सा बोरिंग है लेकिन क्या कर सकते हैं, इसमें ऐसे ही चलता है, ठीक है, जो है वो तो पढ़ना ही पड़ेगा ना आपको। तो देखो साइको, साइकेडोप्सिडा हो जाएगा और आपका यहाँ पे हो जाएगा एंथोसिरोटॉप्सिडा, एंथोसिरोटॉप्सिडा हो जाएगा।
और तीसरा जो होगा बच्चे वो हो जाएगा जीनोटॉप्सिडा, जीनोटॉप्सिडा हो जाएगा। तीसरा क्या हो जाएगा? जीनोटॉप्सिडा। ऐसे ही आपका एंजियोस्पर्म्स में भी टू क्लासेस होंगे, एंजियोस्पर्म्स में भी टू क्लासेस होंगे बच्चे। यहाँ पे पहला हो जाएगा आपका डाइकॉटिलिडनी, पहला हो जाएगा आपका डाइकॉटिलिडनी, दूसरा हो जाएगा आपका मोनोकॉटिलिडनी, दूसरा हो जाएगा आपका मोनोकॉटिलिडनी। बस एक मिनट दो बच्चे मुझे, थोड़ा सा मैं पानी लेकर के आ रहा हूं अपने लिए, एक मिनट दो। चलो बच्चों, हाँ अब देखो बच्चे, हाँ आप ध्यान से देखिए, मैं आप लोगों को ये बता रहा था कि हाईलाइटर से एक बार मैं आप लोगों को एक बार रिवाइज करा देता हूँ कि क्या मैंने बताया, ठीक है। सबसे पहले तो मैंने आप लोगों को ये बताया जो प्लांट kingdom है, ठीक है, ये जो मैंने बताया आपका प्लांट kingdom जो है, ठीक है, ये रिप्रेजेंट करता है ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स को। और ये जो ऑर्गेनिजम्स हैं, प्लांट की बात कर रहे हैं तो प्लांट क्या होते हैं, प्रोड्यूसर्स होते हैं, ठीक है, जो कंटेन करेंगे आपका क्लोरोफिल। अब इसमें जो प्लांट kingdom है उसको दो सब kingdom में डिवाइड किया गया था, ठीक है। एक तो था आपका क्रिप्टोगैमी, दूसरा मैंने क्या बताया फेनरोगैमी, ठीक है। क्रिप्टोगैमी जो होता है वो एम्बेडेड सेक्स ऑर्गन्स की बात कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे, यानी कि सेक्स ऑर्गन्स जो होते हैं ये विजिबल नहीं होते हैं, ठीक है, अंदर ही होते हैं इसके सेक्स ऑर्गन्स ऑर्गेनिज्म के अंदर, ठीक है, और वो विजिबल नहीं होते हैं। और ये जो होता है इसमें सीड और फ्लावर का फॉर्मेशन एब्सेंट होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है बच्चे आपका फेनरोगैम्स में, फेनरोगैमी में आपका एक्सपोज सेक्स ऑर्गन्स होते हैं, यानी कि सेक्स ऑर्गन्स जो होते हैं वो विजिबल होते हैं। सीड फॉर्मेशन जो होता है एनजीओ और जिम्नोस्पर्म्स में प्रेजेंट होता है, ठीक है। सीड फॉर्मेशन जो होता है जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स में प्रेजेंट होता है, लेकिन फ्लावर्स में फॉर्मेशन जो है वो क्या होता है, प्रेजेंट इन एंजियोस्पर्म्स, फ्लावर्स में एंजियोस्पर्म्स में प्रेजेंट होता है। देखो जो फेनरोगैम है, चाहे आपका वो एनजीओ हो चाहे जिम्नो हो, ठीक है, दोनों में ही आपके सीड का प्रोडक्शन होता है, ठीक है। जब सीड बनेगा बच्चे तो उसको हम लोग क्या बोल देंगे, स्पर्मेटोफाइट्स, ठीक है। तो हम लोग फेनरोगैम को स्पर्मेटोफाइट्स भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये दो कैटेगरीज में डिवाइड होता है, ऐसे ही आपका क्रिप्टोगैम भी तीन कैटेगरीज में डिवाइड होता है, ठीक है। मैंने यहाँ पे कैटेगरीज का नाम लिख दिया है, थ्री कैटेगरीज इन क्रिप्टोगैम, ठीक है। इसमें पहला हो गया थैलोफाइटा, यानी कि थैलस जिसमें बने, ठीक है, थैलोफाइटा यानी कि एल्गी में थैलस आपका बनता ही है। ब्रायोफाइटा बच्चे, ठीक है, ब्रायोफाइटा, इसमें भी आपके तीन क्लासेस आपको दिखेंगे बाद में।
और टेरिडोफाइटा, ठीक है। कौन कौन से तीन कैटेगरीज है? पहला थैलोफाइटा, दूसरा ब्रायोफाइटा, तीसरा टेरिडोफाइटा, ठीक है। थैलोफाइटा में आपके तीन क्लासेस आ जाएंगे, क्या क्या आ जाएंगे इसमें? पहला हो जाएगा आपका क्लोरोफाइसी। क्लोरोफाइसी हम लोग ग्रीन एल्गी को बोलते हैं। ध्यान से याद करते हुए चलो, ठीक है, याद करते हुए चलो बच्चों, सारी चीजें तैयार हो जाएंगी यहीं पे, ठीक है। तीन क्लासेस होते हैं, क्लोरोफाइसी, ग्रीन एल्गी। पेनेरोफाइस, फियोफाइसी में क्या हो जाएगा बच्चे? आपका ब्राउन एल्गी आ जाएगा। तीसरा हो जाएगा आपका रोडोफाइसी, रेड एल्गी में हो जाएगा इसका। ब्रायोफाइटा में क्या होगा आपका? आ जाएगा हिपैटिकॉप्सिडा, एंथोसिरोटॉप्सिडा आ जाएगा और ब्रायोप्सिडा आ जाएगा। आ रही समझ में बात? ब्रायोफाइटा में तीन क्लासेस आ जाएंगे, हिपैटिकॉप्सिडा, एंथोसिरोटॉप्सिडा, ब्रायो, ब्रायोप्सिडा, ठीक है। टेरिडोफाइटा में बच्चे आपके टोटल चार क्लासेस आ जाएंगे। चार क्लासेस कौन कौन से होंगे? सिलो, सिलो, सिलोप्सिडा, लाइसोप्सिडा, फिर स्फीरोप्सिडा और टिरोप्सिडा, ठीक है। कौन कौन से चार क्लासेस आ जाएंगे? सिलोप्सिडा, लाई, लाइसोप्सिडा, स्फीरोप्सिडा और आपका टिरोप्सिडा। क्लियर है? ऐसे ही आपका जिम्नोस्पर्म्स में भी आपका जो दो कैटेगरीज हैं, ठीक है, जैसे आपका फे, फेनरोगैम्स आ गया, इसमें दो कैटेगरीज आ जाएंगे, जिम्नोस्पर्मी और एंजियोस्पर्मी, ठीक है। जिम्नोस्पर्मी में तीन क्लासेज आ जाते हैं, कौन कौन से? साइकेडोप्सिडा, एंथेरोस, एंथोसिरोटॉप्सिडा और ग्निटॉप्सिडा, ठीक है। ऐसे ही आपका एंजियोस्पर्मी में भी दो क्लासेज आ जाएंगे, कौन कौन से? डाइकोटिलिडनी, मोनोकॉटिलिडनी, डाइकोटिलिडनी और मोनोकॉटिलिडनी। आ रही है बात समझ में? तो इस तरह से हम लोग division कर रहे हैं। अब देखो, अब हम लोग थोड़ा सा हिस्ट्री में चल चलते हैं, जिसमें आपको मैं बता देता हूं classification system के बारे में। Classification system जो बताया गया, इसमें कई तरह के अटेम्प्ट्स हुए, ठीक है। पहला जो अटेम्प्ट था उस, <coughs> उसको हम लोग बोलते हैं अर्ली अटेम्प्ट, ठीक है। फर्स्ट जो अटेम्प्ट था उसको हम लोग बोलते हैं अर्ली अटेम्प्ट, यानी कि अर्ली अटेम्प्ट में किन किन साइंटिस्ट ने पार्टिसिपेट किया, इसी को हम लोग बोल देते हैं अर्ली Classification System. क्लियर है? तो अर्ली अटेम्प्ट हुआ, उसके बाद फिर आपका सेकेंड अटेम्प्ट जो हुआ वो आर्टिफिशियल सिस्टम हमने बोल दिया, ठीक है। सेकेंड अटेम्प्ट को हमने क्या बोल दिया? आर्टिफिशियल सिस्टम बोल दिया। थर्ड अटेम्प्ट को बच्चे हमने बोल दिया नेचुरल सिस्टम। थर्ड अटेम्प्ट को हमने बोल दिया नेचुरल सिस्टम, ठीक है। और आपका फोर्थ अटेम्प्ट को हमने बोल दिया फाइलोजेनेटिक। फोर्थ अटेम्प्ट को हमने क्या बोल दिया बच्चे? फाइलोजेनेटिक सिस्टम। आ रही बात समझ में? फाइलोजेनेटिक सिस्टम, ठीक है। अब देखो फाइलोजेनेटिक सिस्टम ये मैंने बता दिया आप लोगों को। अब देखो बच्चे, जो आपका पहला जो अटेम्प्ट था उसको हमने बोल दिया था अर्ली अटेम्प्ट, ठीक है। पहला जो अटेम्प्ट था उसको हमने क्या बोल दिया था? अर्ली अटेम्प्ट। इसमें क्या हो रहा है, कंट्रीब्यूशन ऑफ एरिस्टोटल की बात कर लेते हैं। फर्स्ट अटेम्प्ट में आपका ये बात कर लेते हैं हम लोग, कंट्रीब्यूशन ऑफ।
एरिस्टोटल, ठीक है, कंट्रीब्यूशन ऑफ एरिस्टोटल, ठीक है। He divided the living organisms into two groups, ठीक है, इन्होंने डिवाइड किया लिविंग ऑर्गेनिजम्स को किसमें, लिविंग ऑर्गेनिजम्स को, को डिवाइड किया, डिवाइड किया इनटू टू ग्रुप्स, ठीक है, दो ग्रुप्स में डिवाइड किया, ठीक है। पहला क्या था आपका इसमें, पहला था आपका प्लांट्स, ठीक है, और दूसरा कौन सा ग्रुप था बच्चे, एनिमल्स, प्लांट्स और एनिमल्स। आ रही बात समझ में? प्लांट्स जो होते हैं, ठीक है, प्लांट्स को फिर हमने डिवाइड किया था into the three groups. Plants are divided into the, divide into three groups, ठीक है, on the basis of, on the basis of habit, habit के आधार पे हमने डिवाइड किया था यहाँ पे प्लांट्स को, ठीक है। पहला क्या हो गया आपका ट्रीज, दूसरा हो गया बच्चे आपका हर्ब्स, फिर हो गया आपका श्रब्स, ठीक है, ट्रीज, हर्ब्स एंड श्रब्स, ठीक है। अगर एनिमल्स की बात करें हम लोग तो एनिमल्स में भी हम लोग ऑन द प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ आरबीसी, एनिमल्स हम लोग कैसे देखते हैं, ऑन द प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ आरबीसी, ठीक है। एनिमल्स में हम लोग कैसे देखेंगे, ऑन द प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ आरबीसी, ठीक है। देखो ये दो चीजों में हम लोग डिवाइड करेंगे। पहला एक तो हो जाएगा आपका ये आरबीसी एब्सेंट, ठीक है, दूसरा किसमें हो जाएगा, एक तरफ लिख देंगे हम लोग आरबीसी प्रेजेंट, ठीक है। आरबीसी एब्सेंट को हम लोग बोल सकते हैं एनीमिया, एनिमा, ठीक है, एनीमा, ठीक है। और जिसमें आरबीसी प्रेजेंट होगा उसको क्या हम लोग क्या बोल देंगे, इनेमा, एनिमा और इनेमा। आ रही बात समझ में? ये बहुत पूछता है, ठीक है, ये थोड़ा बहुत आपको याद रहना चाहिए, ठीक है। ये देखो मैं एक बार फिर से आपको रिवाइज करा देता हूँ, ये ध्यान से सुनो मैं क्या बता रहा था। देखो सबसे पहला जो अर्ली अटेम्प्ट ऑफ classification हुआ, ठीक है, यानी कि अर्ली Classification System की बात करें तो उसमें सबसे पहले जो आए थे साइंटिस्ट उनका नाम था अरिस्टोटल, यानी कि हमने यहाँ पे एरिस्टोटल का कंट्रीब्यूशन देखा है, ठीक है। इन्होंने लिविंग ऑर्गेनिजम्स बताया था, लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं वो डिवाइड होते हैं दो ग्रुप्स में, पहला हो गया आपका प्लांट्स में और दूसरा क्या हो गया आपका एनिमल्स, ठीक है।
प्लांट्स में जो होते हैं बच्चे ये डिवाइड होते हैं into the three groups. Plants में ये डिवाइड होंगे किसमें, तीन ग्रुप्स में। पहला हो गया आपका ट्रीज, हर्ब्स और श्रब्स में, ठीक है, ट्रीज में, हर्ब्स में और श्रब्स में, ठीक है। एनिमल्स जो होता है वो डिवाइड होते हैं ऑन द बेसिस ऑफ, ठीक है, ऑन द प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ आरबीसी, ठीक है, किसके बेस पे, आरबीसी के बेस पे कि वो प्रेजेंट है या एब्सेंट है। अगर आरबीसी आपका एब्सेंट है तो हम बोल देंगे एनीमा, ठीक है। अगर आरबीसी आपका प्रेजेंट है बच्चे तो हम बोल देंगे इनीमा, ठीक है। आ रही बात समझ में, इनीमा, ई मतलब क्या होता है ट्रू, ए मतलब एब्सेंट। आ रही है समझ में बात, क्लियर है? इस तरह से भी आप अब याद रख सकते हो। <coughs> चलो अब ये देखो, मैं आपका दूसरा चीज बता देता हूं यहाँ पे। दूसरा जो साइंटिस्ट थे, अब हम लोग कंट्रीब्यूशन देखते हैं चरक का, ठीक है। चरक के जो साइंटिस्ट हैं उनका कंट्रीब्यूशन देखते हैं। चरक संहिता पढ़ा है, पढ़ लेना, बहुत बढ़िया है, ठीक है। अब देखो चरक जो, चरक जो है वो क्या थे, फादर ऑफ आयुर्वेदा। चरक को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चे, फादर ऑफ आयुर्वेदा, ठीक है। इन्होंने एक बुक लिखी थी जिसको हम लोग बोलते हैं चरक संहिता, ठीक है, चरक संहिता, ठीक है, चरक संहिता। तो इसको पढ़ लेना आप बच्चे, बहुत बढ़िया बुक है, ठीक है। <laughs> अगर टाइम मिलेगा तो। अब देखो, ही इलस्ट्रेटेड that, इन्होंने क्या इलस्ट्रेट किया, इलस्ट्रेटेड that 200 types of animals. इन्होंने क्या बताया बच्चे, 200 तरह के एनिमल्स, टाइप्स ऑफ एनिमल्स हैं इनके बुक्स में है, ठीक है। और आपका 340 तरह के टाइप्स ऑफ प्लांट्स के बारे में इन्होंने बताया था अपनी बुक्स में, ठीक है। और अपना 340 प्लांट्स के बारे में बताया था अपनी बुक्स में। क्लियर है, आ रही बात समझ में? <coughs> चलो अब आगे चलते हैं बच्चे हम लोग। अब देखो अर्ली, अ, आर्टिफिशियल Classification System, ठीक है। इसके बाद हम लोग आर्टिफिशियल Classification System पे चलते हैं। आर्टिफिशियल, ठीक है, बेस्ड ऑन, ये किस पे बेस्ड है बच्चे, based on morphological, based on morphological characters of plant, characters of plants, ठीक है।
ये बेस्ड है मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स पे प्लांट्स के, ठीक है। And it may be vegetative, and it may be vegetative, या फिर ये क्या हो सकता है, रिप्रोडक्टिव हो सकता है, या फिर ये हो सकता है रिप्रोडक्टिव, ठीक है। अगर वेजिटेटिव की बात करें हम लोग तो वेजिटेटिव में आ जाएगा आपका स्टेम और रूट, लीव्स, ठीक है। यानी कि देखो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स क्या हैं, जैसे कि ये प्लांट है, ठीक है, प्लांट है ये, इसमें क्या है मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर, एक तो हमने बता दिया, एक तो रूट हो गया, ठीक है, ये वेजिटेटिव कैरेक्टर है रूट, और आपका ये हो गया क्या बोलते हैं स्टेम, ये भी वेजिटेटिव कैरेक्टर है, और लीव्स भी जो होते हैं वो वेजिटेटिव कैरेक्टर्स होते हैं, ठीक है। तो root, leaves and stems are vegetative character. और रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर क्या होंगे, रिप्रोडक्शन, ठीक है, रिप्रोडक्टिव से आपको रिप्रोड्यूस जो कर सके, आ रही बात समझ में। तो रिप्रोडक्शन में कौन से पार्टिसिपेट करते हैं, स्टेमन और कार्पेल, ठीक है, स्टेमन और कार्पेल ये पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है बच्चे। अब आप लोग जानते हो जब फ्लावर का स्ट्रक्चर देखते हो तो उसमें आपको यहाँ पे दिखता है ना, ठीक है, ये क्या है आपका, ठीक है, ओवरी हो गया, ठीक है, गाइनोशियम हो गया, और ये क्या हो गया, एंड्रोशियम हो गया, ठीक है। एंड्रोशियम का जो यूनिट होता है उसको हम क्या बोलते हैं बच्चे, स्टेमन, ये स्टेमन होता है, क्लियर है। और ये क्या हो गया आपका, ये गाइनोशियम हो गया, ठीक है। अब देखो तो देखो ये जो बेस था किस पे, मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स पे प्लांट्स के, ठीक है। एक हो गया आपका वेजिटेटिव पार्ट और दूसरा हो गया रिप्रोडक्टिव पार्ट। वेजिटेटिव पार्ट में कौन कौन से आ जाएँगे, स्टेम, रूट एंड लीव्स, और रिप्रोडक्टिव पार्ट में आपके स्टेमन आ जाएगा और कार्पेल आ जाएगा, क्लियर है। अब चलो, अब ये देखो, scientist associated with artificial system, scientist associated with artificial system, कौन कौन से साइंटिस्ट एसोसिएटेड हैं आर्टिफिशियल सिस्टम से, ठीक है। पहला तो हो गया आपके थियोफ्रेस्टस, कौन से हैं, थियोफ्रेस्टस, ठीक है, ये साइंटिस्ट एसोसिएटेड हैं आर्टिफिशियल सिस्टम से।
He did pioneer work, इन्होंने क्या किया था बच्चे, इन्होंने पायनियर वर्क किया था, ठीक है, फर्स्ट वर्क किया था इस पे, पायनियर मतलब फर्स्ट वर्क एक तरह से ऑन आर्टिफिशियल सिस्टम, ठीक है, आर्टिफिशियल सिस्टम में इन्होंने थियोफ्रेस्टस ने सबसे पहला वर्क किया था, ठीक है। इसके बाद फिर अरिस्टोटल आए थे, अरिस्टोटल आए थे, फिर बॉहिन आए थे, ठीक है, फिर बॉहिन ने वर्क किया था, फिर लीनियस आए थे। ये मैं साइंटिस्ट का नाम लिख रहा हूँ, ठीक है, कौन कौन ने, किसने किसने वर्क किया था आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ classification पे, ठीक है। सबसे पहला जो वर्क किया था वो किया था थियोफ्रेस्टस ने, फिर अरिस्टोटल ने किया था, फिर बॉहिन ने किया था, फिर लीनियस ने किया था, ठीक है। Linnaeus gave the sexual system of classification. Linnaeus ने क्या दिया था बच्चे, इन्होंने दिया था सेक्सुअल सिस्टम ऑफ classification, इन्होंने सेक्सुअल सिस्टम ऑफ classification दिया था। आई बात समझ में। और ये, इसके बाद फिर आए थे प्लिनी दी एल्डर, क्लियर है। तो ये सारे जो हैं ये साइंटिस्ट हैं जिन्होंने आर्टिफिशियल सिस्टम में कंट्रीब्यूशन किया था, ठीक है। अगर हम लोग देखें सबसे पहला थियोफ्रेस्टस के बारे में देख लेते हैं। थियोफ्रेस्टस, थियोफ्रेस्टस ने क्या किया था बच्चे, इन्होंने डिवाइड किया था into four groups on the basis of habitat, ठीक है। इन्होंने आर्टिफिशियल सिस्टम में इन्होंने डिवाइड किया था, डिवाइडेड इनटू फोर ग्रुप्स, ठीक है, ठीक है, इन्होंने चार ग्रुप्स में डिवाइड किया था, ठीक है, ऑन द बेसिस ऑफ, किसके बेस पे, on the basis of, on the basis of habit, habit के बेस पे। आ रही बात समझ में? तो वो चार ग्रुप कौन कौन से थे बच्चे, एक तो था आपका हर्ब्स, पहला था हर्ब्स, ठीक है, दूसरा था आपका श्रब्स, तीसरा था बच्चे आपका ट्रीज, हर्ब्स, श्रब्स और ट्रीज, चौथा था बच्चे आपका अंडर श्रब्स, चौथा था आपका अंडर श्रब्स, ठीक है। तो ये सारे क्या थे आपके, यहाँ पे थियोफ्रेस्टस ने चार ग्रुप्स में डिवाइड किया था, ठीक है, कौन कौन सा, herbs, shrubs, trees and under shrubs. आ रही बात समझ में बच्चे? <coughs> चलो अब सबसे पहले हम लोग थियोफ्रेस्टस का देख चुके हैं, अब लीनियस का देख लेते हैं एक बार, ठीक है। लीनियस ने क्या किया था, लीनियस ने एक बुक दिया था जिसको बोला था जेनरा प्लांटेरम, ठीक है, इसने एक बुक लिखा था जेनरा प्लांटेरम, जेनरा प्लांटेरम, ठीक है। ही यूज सेक्सुअल कैरेक्टर्स, इन्होंने यूज किया था किसको, सेक्सुअल कैरेक्टर्स को। He use sexual characters like nature, number of stamens and number of carpels, nature, number of stamens and number of carpels, ठीक है। इन्होंने यूज किया था बच्चे सेक्सुअल कैरेक्टर्स को, जैसे कि आपका हो गया nature, number of stamens and number of carpels, ठीक है। He divided the plants into 24 classes, इन्होंने डिवाइड किया था प्लांट्स को 24 क्लासेस में। He divided the plant, he divided the plants into 24 classes, ठीक है। इन्होंने डिवाइड किया था प्लांट्स को 24 क्लासेस में on the basis of, on the basis of these features, ठीक है। On the basis of these features, कौन कौन से फीचर्स थे, ध्यान से सुनो। लीनियस ने जो था, मैं एक बार फिर से बता देता हूं आप लोगों को, ध्यान से सुनिए, ठीक है। लीनियस ने सेक्सुअल कैरेक्टर्स जैसे कि नेचर क्या है, नंबर ऑफ स्टेमेन्स कितने हैं, नंबर ऑफ कार्पल्स कितने हैं, ठीक है, ये सेक्सुअल ऑर्गन्स हैं, स्टेमन कार्पल्स, ठीक है, एंड्रोशियम गाइनोशियम, तो ये कितने हैं, ठीक है, इनके नंबर क्या है, इनका नेचर क्या है, ये सारी चीजें इन्होंने बताई थी लीनियस ने, किसमें, अपने बुक जनरा प्लांटेरम में, ठीक है। और इन्होंने डिवाइड किया था प्लांट्स को 24 क्लासेस में, ठीक है, 24 क्लासेस में डिवाइड किया था प्लांट्स को on the basis of these features, in features के आधार पे, ठीक है। आ रही बात समझ में? अब देखो, जो आपका 1 से लेकर के 23 क्लासेस थे, ठीक है, 24 में से 1 से लेकर के 23 क्लासेस जो थे, ही रिप्रेजेंट द फ्लावरिंग प्लांट्स, ठीक है। इसमें क्या रिप्रेजेंट किया था इसने, यानी कि ये जो क्लासेस थे 1 से लेकर के 23 तक, ये रिप्रेजेंट करते थे फ्लावरिंग प्लांट्स को, ठीक है, ये रिप्रेजेंट करते थे किसको, फ्लावरिंग प्लांट्स को, ठीक है। और जो आपका ट्वेंटी फोर्थ class था, जो आपका ट्वेंटी फोर्थ class था इसमें, ठीक है, वो रिप्रेजेंट करता था नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स को। किसको, नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स को रिप्रेजेंट करता था। नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स जैसे कि हो गया आपका क्रिप्टोगैमिया, नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स जैसे हो गया आपके क्रिप्टोगैमिया, ठीक है। अब देखो, अगर हम लोग बात करें बच्चे first to twenty third classes, ठीक है, 1 से 23 क्लासेस तक की बात करें, ठीक है। तो अब देखो, अगर हम लोग बात करें, ठीक है, और इधर मैंने लिख दिया class, ठीक है, इधर मैंने class लिख दिया। जैसे अगर मान लो कि if only one stamen is present, अगर सिर्फ आपका एक स्टेमन प्रेजेंट हो, only one stamen is present, ठीक है, तो हम लोग क्या बोल देंगे इसको, मोनो मोनोनैंड्रिया, क्या बोल देंगे? मोनोनैंड्रिया, ठीक है, मोनो मतलब वन, एंड्रिया, ठीक है, एंड्रोशियम, ठीक है, मोनोनैंड्रिया। अगर बच्चे आपका if only two stamens is present, अगर दो स्टेमेंस प्रेजेंट हो, ठीक है, तो हम लोग क्या बोल देंगे इसको? डाई एंड्रिया। क्या बोल देंगे बच्चे इसको हम लोग? डाई एंड्रिया। क्लियर है? तो ये तो था टोटल लीनियस का, क्योंकि यही इसमें देखो दो ही इंपॉर्टेंट है, ये जो मैंने बताया आपको कि जो साइंटिस्ट ने कंट्रीब्यूट किया, इसमें से आपका एक थियोफ्रेस्टस का इंपॉर्टेंट था जानना, ठीक है, और दूसरा लीनियस का जानना जरूरी था। आ रही है बात समझ में? तो ये जो मेन थे मैंने वही बताया आपको। चलो अब ड्रॉबैक बता देता हूं आप लोगों को। ड्रॉबैक क्या था इस classification system का। चलो ड्रॉबैक बता देता हूं आप लोगों को एक बारी। Drawback of artificial system of classification, artificial classification system, drawback of artificial classification system, ठीक है। अब पहला ड्रॉबैक क्या था बच्चे? नॉट बेस्ड अपॉन फाइलोजेनी, ठीक है, ये किस पे बेस्ड नहीं है? Not based upon, not based upon phylogeny, phylogeny पर ये बेस्ड नहीं है, ठीक है। दूसरा, give equal importance to the vegetative and reproductive characters, ठीक है, इन्होंने इक्वल इंपॉर्टेंस दे दिया, give equal importance to the vegetative, ठीक है, and reproductive, to the vegetative and reproductive characters, ठीक है, इन्होंने इक्वल इंपॉर्टेंस दिया वेजिटेटिव और रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर्स को, ठीक है। Changes in vegetative character are faster, changes जो है वेजिटेटिव कैरेक्टर्स पे वो क्या है? फास्टर हैं। Changes in vegetative character, changes in vegetative characters are faster, ठीक है, with respect to the environment, किसके रिस्पेक्ट में? एनवायरनमेंट के रिस्पेक्ट में, ठीक है, with respect to the environment, ठीक है। अब देखो नॉट बेस्ड अपॉन फाइलोजेनी, ड्रॉबैक क्या था आर्टिफिशियल Classification System का? ये आपका बेस्ड नहीं था फाइलोजेनी पे। Equal importance, give equal importance to the vegetative and reproductive characters. इन्होंने इक्वल इंपॉर्टेंस दिया वेजिटेटिव और रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर्स का। Changes in vegetative characters are faster with respect to the environment. और चेंजेस जो है वेजिटेटिव कैरेक्टर्स का किसके रिस्पेक्ट में, ठीक है, with respect to the environment, वो क्या है बच्चे, फास्टर है, ठीक है। वेयर इज रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर, जबकि आपका रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर का जो चेंज है स्लोअर, ठीक है, changes in reproductive character are slower with respect to the environment, ठीक है, किसके रिस्पेक्ट में, एनवायरनमेंट के रिस्पेक्ट में। अब ध्यान से सुनो, ड्रॉबैक क्या था आर्टिफिशियल Classification System का, ये बेस्ड नहीं था फाइलोजेनी पे, ठीक है, फाइलोजेनी यानी कि इवोल्यूशनरी कैरेक्टर्स पे बेस्ड नहीं था, ठीक है। इन्होंने दिया था equal importance to the vegetative और रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर्स को इक्वली बता दिया था कि वेजिटेटिव और रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर क्या है, इक्वल है, ठीक है, इक्वली इंपॉर्टेंस दिया था। यानी कि चेंजेस इन, अगर वेजिटेटिव कैरेक्टर चेंज होता है बच्चे, वो फास्टर रेट से चेंज होता है with respect to environment. Environment के हिसाब से जो वेजिटेटिव कैरेक्टर्स है, जैसे कि रूट हो गया, स्टेम हो गया, लीव्स हो गया, वो अपना, ए, एनवायरनमेंट के हिसाब से चेंज होता रहता है। लेकिन जो रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर्स हैं उनमें चेंजेस धीरे धीरे आता है, ठीक है, तो ये डिफरेंस था। अब देखो, the characters which show changes are called as conserved characters. और ऐसे कैरेक्टर्स, ठीक है, कैरेक्टर्स which show changes, ठीक है, they are called as conserved characters. इसको हम लोग क्या बोलेंगे बच्चे, कंजर्व्ड कैरेक्टर्स बोलेंगे, ठीक है। और जो कैरेक्टर्स होंगे which show faster changes, ऐसे कैरेक्टर्स जो कि फास्टर चेंजेस को शो करे, ठीक है, उनको हम लोग क्या बोलेंगे, non conserved characters, non conserved characters. देखो ये जो है ये, ए, स्लो भी यहाँ पे कर सकते हो, the characters which show slow changes उनको बोल सकते हैं हम लोग कंजर्व्ड कैरेक्टर्स। और ऐसे कैरेक्टर्स जो कि आपका फास्टर रेट पे चेंजेस को करते हैं उनको लोग बोल सकते हैं वेजिटेटिव कैरेक्टर्स। आ रही बात समझ बच्चों, क्लियर है आप लोगों को? चलो अब देखो, इसका एग्जांपल आप लोग देख सकते हो, जो फास्टर चेंज करेगा, फास्टर चेंज कौन सा कर रहा था, ठीक है, वे-, कौन सा था, वेजिटेटिव कैरेक्टर्स था, तो इसका एग्जांपल आप क्या रख सकते हो, वेजिटेटिव कैरेक्टर्स, ठीक है, वेजिटेटिव कैरेक्टर्स रख सकते हो इसका एग्जांपल। क्लियर है? चलो अब नेक्स्ट पे चलते हैं, नेचुरल Classification System पे चलते हैं। नेचुरल Classification System, जो आपका नेचुरल Classification System है ये बेस्ड है किस पे, बेस्ड ऑन मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स, ठीक है, बेस्ड ऑन मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स, ये बेस्ड है मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स पे, एज वेल एज एनाटॉमिकल, ठीक है, as well as anatomical ultra structure, ठीक है, cytological, ultra structure, cytological, embryological, ठीक है, cytological, embryological and physiological, and physiological characters, ठीक है। ये बेस्ड है natural system of classification, natural Classification System based है, it is based on the morphological characters as well as the anatomical, ultra structure, cytological, embryological, physiological characters पे बेस्ड है। आ रही बात समझ में? अब देखो, here first dimension is morphological character. यहाँ पे जो पहला डायमेंशन है वो क्या है बच्चे, मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर ही होगा पहला डायमेंशन। आ रही बात समझ में? क्लियर है ना? क्योंकि हम सबसे पहले क्या बोले हैं, based on morphological character as well as anatomical structure, ultra structure, cytological, embryological and physiological characters, ठीक है। और यहाँ पे जो पहला डायमेंशन है, ठीक है, ये क्या है आपका फर्स्ट डायमेंशन। फर्स्ट डायमेंशन क्या है बच्चे आपका, मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर है यहाँ पे। आ रही बात समझ में? And other dimension is rest characters, that why, that's why it is called as two D classification system. और अदर जो डायमेंशन है, ठीक है, ये जो अदर, अदर डायमेंशन जो हैं, ठीक है, ये जो अदर डायमेंशंस हैं इनको हम लोग बोलते हैं अदर डायमेंशन, ठीक है। अदर डायमेंशन में हम लोग इंक्लूड करते हैं, यानी कि एक डायमेंशन ये हो गया तो वन डी, और दूसरा डायमेंशन ये हो गया तो ये भी वन डी हो गया, तो टोटल कितने हो गए आपके टू डी, ठीक है। तो इसके सिस्टम को, नेचुरल Classification System को हम लोग टू डी Classification System भी बोलते हैं। आ रही बात समझ में? टू डी Classification System भी बोलते हैं हम इसको, टू डी Classification System भी बोलते हैं, ठीक है। अदर डायमेंशंस में आ गए आपके anatomical, ultra structure, cytological, embryological and physiological, ठीक है। और मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर एक अलग डायमेंशन हो गया। आ रही बात समझ में बच्चे?
अच्छा बच्चे, ये जो नेचुरल Classification System है ये बेस्ड होता है, इट इज बेस्ड ऑन, ठीक है, बेस्ड ऑन नेचुरल एफिनिटीज। ये किस पे बेस्ड है? ये नेचुरल एफिनिटीज पे बेस्ड है अमंग ऑर्गेनिजम्स, ठीक है, किस पे? अमंग ऑर्गेनिजम्स, ठीक है, it is based on the natural affinities among organisms. Clear है? अगर हम लोग कंट्रीब्यूशन की बात करें, हम्म, ये देखो contribution of, contribution of scientist, contribution of scientist associated with, contribution of scientist associated with natural classification system, ठीक है, natural classification system, contribution of scientist, uh, uh, associated with natural classification system. पहला इसमें क्या है? जॉन रे। पहले कौन से हैं बच्चे? जॉन रे हैं। दूसरे बच्चे डी कंडोले हैं। ये दूसरे कौन है? डी कंडोले। तीसरे कौन है बच्चे? डी जुसेयू हैं, डी जुसेयू हैं। और चौथे हैं बेंथम एंड हुकर। चौथे कौन से हैं? Bentham and Hooker. आ रही बात समझ में? <coughs> तो देखो कंट्रीब्यूशन है जो साइंटिस्ट का जो कि एसोसिएटेड है with, with natural classification system is John Ray, De Candolle, D Jussieu and Bentham and Hooker, ठीक है, ये क्या है आपके नेचुरल सिस्टम ऑफ classification में है। अगर हम लोग बात करें बच्चे पायनियर वर्क किसने किया था, पायनियर वर्क किसने किया था बच्चे इसमें नेचुरल Classification System में? जॉन रे ने किया था। आ रही बात समझ में? इन्होंने पायनियर वर्क किया था, यानी कि सबसे पहले वर्क किया था, ठीक है। और बेंथम एंड हुकर, और देखो classification system given by Bentham and Hooker is most acceptable, लेकिन जो classification system Bentham and Hooker ने दिया था, ठीक है, इन्होंने जो classification दिया था बेंथम एंड हुकर ने, ठीक है, इसको मोस्ट एक्सेप्टेड बताया गया, ठीक है, मोस्ट एक्सेप्टेड Classification System, ठीक है, मोस्ट एक्सेप्टेड Classification System बताया गया था। क्लियर है? Bentham Hooker and Hooker classification system जो था वो मोस्ट एक्सेप्टेड था, इसलिए हम लोग इसी को पढ़ते हैं। आ रही बात समझ में? और इसका बच्चे मोस्ट प्रैक्टिकल वैल्यू भी था, इसका जो है मोस्ट प्रैक्टिकल वैल्यू भी था। आ रही बात समझ में? चलो अब देखो Bentham and Hooker classification system क्या है, ठीक है, इसके बारे में हम लोग अच्छे से देखेंगे, लेकिन पहले हम लोग एक बार फिर से देख नेचुरल Classification System. ये जो नेचुरल Classification System है बच्चे वो है बेस्ड ऑन मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स। किस पे बेस्ड है ये? ये बेस्ड है किस पे बच्चे? ऑन मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स, ठीक है, ऑन मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स, ठीक है, मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स पे बेस्ड है, plus as well as anatomical, anatomical comma ultra structure, anatomical comma ultra structure comma cytological, ठीक है, comma embryological, cytological comma embryological and physiological, and physiological characters, ठीक है, और फिजियोलॉजिकल कैरेक्टर्स पे बेस्ड है, ठीक है। जो ये आप अगर देखो सबसे पहला जो डायमेंशन हम लोग लेते हैं वो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर का लेते हैं, ठीक है। इसका क्या हो गया बच्चे, फर्स्ट डायमेंशन हो गया, ठीक है, इसका फर्स्ट डायमेंशन हो गया, ठीक है। सब, सबसे पहला जो डायमेंशन लेते हैं हम लोग मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स का लेते हैं, ठीक है, और अदर डायमेंशन में, ठीक है, ये आ जाता है, ठीक है, यानी कि सेकंड डायमेंशन में ये सारे कैरेक्टर आ जाएँगे, क्लियर है। सेकंड डायमेंशन में आपका ये सारे कैरेक्टर्स आ जाएँगे, यानी कि ये मॉडल कैसा है, एक तो वन डी मैंने इसको यहाँ पे बोल दिया और ये कि वन डी यहाँ पे हो गया, ठीक है, ठीक है। तो टोटल कितने हो गए, ये आपको आप बोल सकते हो टू डी classification system, ठीक है, टू डी <coughs> यानी क्योंकि यहाँ पे हम लोग दो डायमेंशन ले रहे हैं, ठीक है, तो ये क्या हो गया बच्चे, टू डी classification system, ठीक है। अब देखो natural classification system based upon natural fertile, natural affinities, natural classification system जो है, नेचुरल classification system, ठीक है, नेचुरल classification system जो है वो बेस्ड होता है, based upon natural affinities. Natural classification system is based upon the natural affinities among organisms, किसमें, अमंग ऑर्गेनिजम्स, ठीक है। तो देखो नेचुरल classification system जो है वो किस पे बेस्ड है बच्चे, ये नेचुरल अफिनिटीज पे बेस्ड है अमंग दी ऑर्गेनिजम्स, ठीक है, जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं उनमें। इसी तरह से अगर हम लोग कंट्रीब्यूशन की बात करें, कंट्रीब्यूशन ऑफ द साइंटिस्ट, ठीक है, कंट्रीब्यूशन ऑफ साइंटिस्ट की बात करें, ठीक है, contribution of scientist associated with NCS, natural classification system, ठीक है। अगर हम लोग बात करें बच्चे contribution of scientist associated with natural classification system, तो इसमें आ जाएँगे आपके जॉन रे, ठीक है, इसमें आ जाएँगे आपके जॉन रे। सेकंड में आ जाएगा आपका डी कंडोले, ठीक है, डी कंडोले आ जाएँगे, और थर्ड में आ जाएँगे बच्चे आपके डी जुसेयू, डी जुसेयू आ जाएंगे थर्ड में। और फोर्थ में आ जाएंगे बच्चे आपके बेंथम एंड हुकर। फोर्थ में क्या आ जाएंगे आपके? बेंथम एंड हुकर। आ रही बात समझ में? <coughs> तो नेचुरल Classification System में आपके जॉन रे आ जाते हैं, <laughs> डी कंडोले आ जाते हैं, डी जूसियर आ जाते हैं और बेंथम एंड हुकर आ जाते हैं, ठीक है। जॉन रे जो थे बच्चे, इन्होंने पायोनियर वर्क किया था। जॉन रे ने पायोनियर वर्क किया था, ठीक है। इन्होंने आपका यहाँ पे पायोनियर वर्क किया था। और जो आपके यहाँ, और जो आपके बच्चे बेंथम एंड हुकर हैं, इनका जो classification System था वो मोस्ट एक्सेप्टेड था, ठीक है। बेंथम एंड हुकर का classification System जो था वो मोस्ट एक्सेप्टेड था क्योंकि ये मोस्ट प्रैक्टिकल था, ठीक है। और ये मोस्ट प्रैक्टिकल था, प्रैक्टिकल वैल्यू था, most accepted and most practical value थे इसमें, क्लियर है, मोस्ट प्रैक्टिकल वैल्यू, ठीक है बच्चे। तो ये तो था बेंथम एंड हुकर के classification System. अब देखो Bentham and Hooker divided the plant kingdom into two sub kingdom, ठीक है। बेंथम एंड हुकर ने डिवाइड किया था प्लांट kingdom को, ठीक है, इन्होंने डिवाइड किया था प्लांट kingdom को इनटू द टू सब kingdom, ठीक है, दो सब kingdom में डिवाइड किया था इन्होंने, टू सब kingdom, ठीक है। कौन कौन सा? फर्स्ट इज क्रिप्टोगैमिया, पहला क्या था बच्चे आपका? क्रिप्टोगैमिया था। एंड सेकंड इज फेनिरोगैमिया, ठीक है, सेकंड क्या था आपका? फेनिरोगैमिया, क्रिप्टोगैमिया एंड फेनिरोगैमिया, ठीक है। तो देखो दो सब kingdom थे बेंथम एंड हुकर का classification का, पहला हो गया आपका क्रिप्टोगैमिया और दूसरा हो गया आपका फेनेरोगैमिया। जो आपका फेनेरोगैमिया है इसके तीन क्लासेस हैं, ठीक है। फेनेरोगैमिया के आपके तीन क्लासेस होंगे, ठीक है। एक बात आप लोगों को और बताना है, ठीक है, लेकिन चलो ये मैं बता देता हूँ, दो सब kingdom है, ठीक है। बेंथम एंड हुकर ने प्लांट kingdom को डिवाइड किया था टू सब kingdom में, ठीक है। इन्होंने डिवाइड किया था प्लांट kingdom को बेंथम एंड हुकर ने दो सब kingdom में, पहला हो गया क्रिप्टोगैमिया और दूसरा हो गया फेनेरोगैमिया। और किस बुक में पब्लिश किया था इन्होंने? जिस बुक में पब्लिश किया था बच्चे वो था आपका जेनरा प्लांटेरम। कौन सा बुक था? जेनरा प्लांटेरम था, ठीक है। और इसका थर्ड वॉल्यूम था, कौन सा वॉल्यूम था? थर्ड वॉल्यूम इंटू थ्री वॉल्यूम, ठीक है, तीन वॉल्यूम्स में था। अब जो फेनेरोगैमिया है बच्चे, इसको डिवाइड किया था तीन सब कैटेगरीज में, ठीक है। फेनेरोगैमिया को तीन क्लासेस में डिवाइड किया था इन्होंने, फेनेरोगैमिया को तीन सब क्लासेस में डिवाइड किया, तीन क्लासेस में डिवाइड किया था। पहला था इसमें <coughs> हम्म, पहला था बच्चे इसमें डाइकॉटिलिडनी, ठीक है, डाइकोटिलिडनी था, ये आपका प्रिमिटिव ग्रुप था। डाइकोटिलिडनी जो था वो आपका प्रिमिटिव ग्रुप था, ठीक है। दूसरा था आपका जिम्नोस्पर्मी, ठीक है, दूसरा था आपका जिम्नोस्पर्मी, और तीसरा था बच्चे आपका मोनोकॉटिलिडनी, ठीक है, तीसरा था आपका मोनोकॉटिलिडनी, ठीक है। ये जो था आपका ये एडवांस्ड ग्रुप था, मोनोकॉटिलिडनी जो था वो आपका एडवांस ग्रुप था, क्लियर है। मोनोकॉटिलिडनी जो था वो आपका एडवांस ग्रुप था। तो देखो एक तो हो गया आपका डाइकोटिलिडनी, मैंने आपको ये बता दिया, दूसरा हो गया जिम्नोस्पर्मी, और तीसरा हो गया मोनोकॉटिलिडनी, ठीक है, तीसरा क्या हो गया मोनोकॉटिलिडनी। चलो अब डाइकोटिलिडनी का हम लोग एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। फर्स्ट मैंने क्या लिखा था आपका डाइकोटिलिडनी, जो कि क्या था बच्चे, प्रिमिटिव ग्रुप था, ठीक है, जो सबसे पहले प्रेजेंट था उसको हम लोग बोलते हैं प्रिमिटिव ग्रुप, ठीक है, ये प्रिमिटिव ग्रुप था आपका। और दूसरा जो था बच्चे वो था आपका जिम्नोस्पर्मी, जिम्नोस्पर्मी, ठीक है। और तीसरा जो था आपका, ठीक है, तीसरा जो था आपका वो था मोनोकॉटिलिडनी, मोनोकॉटिलिडनी, ठीक है, तीसरा मोनोकॉटिलिडनी था। ये आपका एडवांस्ड था, ठीक है, इसको हम लोग एडवांस्ड में गिनते हैं, एडवांस्ड ग्रुप, ये आपका एडवांस्ड ग्रुप था, क्लियर है। डाइकोटिलिडनी, जिम्नोस्पर्मी, मोनोकॉटिलिडनी, ठीक है, ये थे फैमिलीज, ठीक है। अब देखो इसमें जो है बच्चे, इसमें 165 फैमिलीज थी, एक में तो था आपका 165 फैमिलीज, इसमें आपके 3 फैमिलीज थी, जिम्नोस्पर्मी में आपके 3 फैमिलीज थी, मोनोकॉटिलिडनी में बच्चे आपके 34 फैमिलीज थी, ठीक है, मोनोकॉटिलिडनी में आपका 34 फैमिलीज थी, ठीक है। ऐसे ही अब ये देखो, ये शो करता था रेटिकुलेट वेनेशन, ठीक है, डाइकोटिलिडनी क्या शो करता था, it show reticulate venation, reticulate venation ये शो करता था, ठीक है, जो कि आपका हो जाएगा in leaf, it show reticulate venation in leaf. अब जैसे मान लो कि ये क्या है, लीफ है, ठीक है, ये लीफ है आपका, इसमें आपका देखो अब लीफ में क्या है बच्चे, ये नेटवर्क जो होता है उसको बोलते हैं हम लोग रेटिकुलेट वेनेशन। लीफ में अगर आपका नेटवर्क प्रेजेंट है, ठीक है, अब ये देखो इसमें नेटवर्क प्रेजेंट होता है कैसे, मैं दिखा देता हूं आप लोगों को।
इस तरह से नेटवर्किंग होता है लीफ में, ठीक है। इस तरह से जब नेटवर्क प्रेजेंट होगा तो इसको हम लोग बोल देते हैं, ठीक है, रेटिकुलेट वेनेशन, ठीक है। नेटवर्क प्रेजेंट है तो इसको हम लोग बोल देते हैं रेटिकुलेट वेनेशन, ठीक है। अब देखो 165 फैमिलीज है टोटल, और ये शो करता है रेटिकुलेट वेनेशन इन लीफ, ठीक है। इसमें आपके 3 फैमिलीज हैं। रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर जो होगा वो कोन शेप्ड होगा, इसमें रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर जो होगा वो कोन शेप्ड होगा, ठीक है। सीड हैज 2 कॉटिलिडन, और इसमें जो सीड होगा बच्चे, इसके पास सीड हैज 2 कॉटिलिडन, ठीक है। सीड के पास क्या होगा बच्चे, 2 कॉटिलिडन्स होगा, ठीक है। जिम्नोस्पर्मी में आपका जाएगा बच्चे रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर इन कोन। जिम्नोस्पर्मी क्या होगा आपका, रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होगा, रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर इसमें होगा इस कोन। रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर क्या होगा बच्चे, वो कोन होगा, ठीक है। ओव्यूल्स जो होते हैं आपके जिम्नोस्पर्मी में वो नेकेड होते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है बच्चे, नेकेड ओव्यूल होता है, ठीक है। इसमें ओव्यूल्स जो होते हैं वो नेकेड होते हैं, और ओवरी क्या होता है, यानी कि ओवरी क्या है बच्चे, एब्सेंट है। इसका मतलब क्या हुआ, ओवरी क्या होता है इसमें एब्सेंट होता है, सीधे आपको ओव्यूल दिखेगा, ठीक है। ओवरी एब्सेंट होता है, आपकी आपको ओव्यूल सीधे दिखेगा यहाँ पे, नेकेड ओव्यूल, ठीक है। अब देखो मोनोकॉटिलिडनी में क्या होगा, ये आपका एडवांस्ड ग्रुप है, 34 फैमिलीज हैं इसमें, और इसमें बच्चे नेटवर्क एब्सेंट होता है, सो पैरेलल वेनेशन। इसमें आपका नेटवर्क जो होता है वो एब्सेंट होता है, इसलिए हम लोग बोल देते हैं so parallel venation. Network absent होता है बच्चे तो, तो क्या क्या हो गया आपका, ये पैरेलल वेनेशन हो गया, ठीक है। अब ओनली वन कॉटिलिडन, इसमें क्या होता है, सिर्फ एक ही कॉटिलिडन होता है, तो only one cotyledon is present, only one cotyledon is present, clear है। ये ट्राइमेरस फ्लावर होता है, कैसा होता है, ट्राइमेरस फ्लावर होता है, ये ट्राइमेरस फ्लावर होता है, यानी कि इसमें आपका पेरियंथ जो होता है, ठीक है, पेरियंथ वो क्या होता है बच्चे, इसमें प्रेजेंट होता है। पेरियंथ क्या होता है, प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो देखो 34 फैमिलीज हैं, नेटवर्क इसमें एब्सेंट होता है, सो पैरेलल वेनेशन, और ओनली वन कॉटिलिडन, सिर्फ एक ही कॉटिलिडन होता है, और ये ट्राइमेरस फ्लावर होता है, ठीक है। ये जो होता है वो आपका ट्राइमेरस फ्लावर होता है, ठीक है। आ रही बात समझ में बच्चों? चलो ओ और भी डिफरेंसेस देख लेते हैं। सॉरी, थोड़ा गले में मेरे प्रॉब्लम हो गया है। थोड़ा सा मुझे मुलेठी खाना पड़ रहा है कि थोड़ा सा गले में प्रॉब्लम हो रही थी मेरे। हम्म, चलो अब ध्यान से देखो बच्चे, पेंटामेरस फ्लावर कैसा होगा फ्लावर इसका? डाइकोटिलेडनस में होता है पेंटामेरस फ्लावर्स, यानी कि 5 सेपल होंगे प्लस 5 पेटल होंगे, 5 सेपल प्लस 5 पेटल इसमें प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। वैस्कुलर बंडल जो होता है, वैस्कुलर बंडल जो होता है बच्चे वो कैसा होता है? ओपन टाइप, ठीक है। वैस्कुलर बंडल ओपन टाइप होता है। ओपन का मतलब क्या होता है? ओपन का मतलब ये हुआ कि जैसे ये वैस्कुलर बंडल है, ठीक है, ऊपर की तरफ क्या है बच्चे? फ्लोएम है, और नीचे की तरफ क्या है? जाइलम है, ठीक है। अगर बीच में कैम्बियम प्रेजेंट है, ये क्या हो गया आपका? कैम्बियम, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे बोल देंगे? ओपन, ठीक है, ओपन वैस्कुलर बंडल इसको हम लोग बोल देते हैं। क्लियर है? अगर कैम्बियम प्रेजेंट है तो कैसा हो गया? ओपन वैस्कुलर बंडल। क्लियर है? जो जिम्नोस्पर्मी है इसमें फर्टिलाइजेशन के बाद ओव्यूल फॉर्म होता है, ओव्यूल फॉर्म जो ओव्यूल जो होता है वो सीड में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। जब इसमें फर्टिलाइजेशन होता है तो ओव्यूल जो है वो सीड में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। इसलिए सीड जो होता है वो भी नेकेड होता है। सीड कैसा होता है बच्चे इसमें? वो भी नेकेड होता है। सीड इज ऑल्सो नेकेड, यानी कि ओव्यूल के साथ साथ आपका सीड भी नेकेड होता है जिम्नोस्पर्मी में, ठीक है। अगर हम लोग मोनोकॉटिलेडनी की बात करें तो मोनोकॉटिलेडनी में कैम्बियम क्या होता है? एब्सेंट होता है। मोनोकॉटिलेडनी में कैम्बियम एब्सेंट होगा, सो कॉल्ड एज, इसलिए इसको हम लोग बोल देते हैं बच्चे क्लोज्ड वैस्कुलर बंडल। इसको क्या बोल देंगे हम लोग? क्लोज्ड वैस्कुलर बंडल बोल देंगे, ठीक है। और सेकेंडरी ग्रोथ जो होता है, सेकेंडरी ग्रोथ।
एब्सेंट होता है। So wood is, so wood formation, secondary growth absent, so wood formation absent, इसलिए वुड फॉर्मेशन क्या होता है बच्चे, एब्सेंट होता है, ठीक है। सेकेंडरी ग्रोथ इसमें एब्सेंट होता है, इसलिए यहाँ पे वुड का फॉर्मेशन क्या होता है, एब्सेंट होता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको ध्यान रखना, क्लियर है। मोनोकॉटिलेडनी में सेकेंडरी ग्रोथ जो होता है वो एब्सेंट होता है, सो वुड का फॉर्मेशन आपका यहाँ पे एब्सेंट है। क्लियर है बच्चों? चलो अब देखो, रिप्रोडक्टिव structure जो होता है वो फ्लावर होता है। इसमें, इसमें जो रिप्रोडक्टिव structure होता है वो क्या होता है, इस फ्लावर, रिप्रोडक्टिव structure जो होता है वो फ्लावर होता है। आई बात समझ में? चलो अब डाइकॉटिलेडनी का कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं, ठीक है। थोड़ा सा डाइकॉटिलेडनी का थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट और देख लेते हैं, ठीक है। हम्म, देखो डाइकॉटिलेडनी डिवाइड होता है तीन सब क्लासेस में, ठीक है। डाइकॉटिलेडनी जो है ये फर्दर डिवाइड होता है तीन सब क्लासेस में, which is based upon the nature as well as as presence और एब्सेंस ऑफ पेटल्स, ठीक है। लेकिन जो आपका रिप्रोडक्टिव structure होता है डाइकॉटिलेडनी में, डाइकॉटिलेडनी में जो रिप्रोडक्टिव structure होता है बच्चे, ठीक है, उसको हम लोग बोलते हैं फ्लावर। क्या बोलते हैं? फ्लावर। और वैस्कुलर बंडल जो होता है वो ओपन होता है, ये तो मैंने आपको बता ही दिया। जब ओपन होता है इसलिए सेकेंडरी ग्रोथ इसमें पाया जाता है, ठीक है। वैस्कुलर बंडल कैसा है इसमें? ओपन टाइप है, इसलिए आपका इसमें सेकेंडरी ग्रोथ प्रेजेंट होता है, ठीक है, सेकेंडरी ग्रोथ प्रेजेंट, इसलिए वुड का फॉर्मेशन भी इसमें प्रेजेंट होगा, वुड फॉर्मेशन भी प्रेजेंट होता है। आ रही बात समझ में? अब देखो तो ये चीजें हैं, इसको ध्यान में रखना आप लोग, ठीक है। हम्म, अब देखो बच्चे, जो डाइकॉटिलेडनी है इसको मुझे डिवाइड करना है तीन सब क्लासेस में। इसको मैं डिवाइड कर देता हूं थ्री सब क्लासेस में, ठीक है, ऑन द बेसिस ऑफ, ठीक है, on the basis of nature as well as <clears throat> presence और Absence of petals as well as presence and absence of petals, ठीक है। तीन सब क्लासेस में डिवाइड होता है on the basis of nature and, uh, uh, as well as presence और एब्सेंस ऑफ पेटल्स, ठीक है। अब देखो तीन सब क्लासेस कौन कौन से हो जाएंगे। पहला है बच्चे petal present and free, petal present होता है और क्या होता है बच्चे, ये फ्री होता है, पेटल प्रेजेंट एंड फ्री। दूसरा होता है बच्चे petal present and fused, petal present होता है और फ्यूज्ड होता है, ठीक है। एक होता है आपका पेटल एंड सेपल, ठीक है, petal and sepal differentiation absent, petal और सेपल का डिफरेंशिएशन क्या होता है, एब्सेंट होता है, ठीक है, petal and sepal differentiation absent, that is perianth present, ठीक है, यहां पे आपका पेरियंथ प्रेजेंट होता है, क्लियर है, यहां पे आपका पेरियंथ प्रेजेंट होता है, ठीक है। चलो अब देखो, अगर देखो बच्चे <coughs> ध्यान से सुनना, अगर आपका पेटल प्रेजेंट होगा और कैसा होगा, फ्री होगा, पेटल प्रेजेंट होगा और फ्री होगा, तो इसको हम लोग बोलते हैं कॉल्ड एज पॉलीपिटली, ठीक है, तो हम लोग इसको क्या बोल देंगे, कॉल्ड एज पॉलीपिटली, ठीक है। अगर आपका पेटल प्रेजेंट होगा और फ्यूज्ड होगा तो इसको हम लोग बोल देंगे कॉल्ड एज गैमोपिटली, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोल देंगे बच्चे, कॉल्ड एज गैमोपिटली, ठीक है। पेटल प्रेजेंट और फ्यूज्ड है तो इसको हम लोग बोल देंगे गैमोपिटली। अगर आपका पेरियंथ प्रेजेंट है तो इसको हम लोग बोल देंगे कॉल्ड एज मोनोक्लेमाइडी, तो इसको हम लोग क्या बोल देंगे बच्चे, कॉल्ड एज मोनोक्लेमाइडी, क्लियर है। पॉलीपेटली में बच्चे आपके टोटल तीन सीरीज होंगे, ठीक है, इसमें टोटल तीन सीरीज होंगे। ऐसे ही गैमोपेटली में भी आपके टोटल तीन सीरीज होंगे, ठीक है, और मोनोक्लेमाइडी में भी आपके टोटल एट सीरीज होंगे, मोनोक्लेमाइडी में आपके एट सीरीज होंगे। आ रही बात समझ में, एट सीरीज प्रेजेंट होंगे। आ रही बात समझ में बच्चों। अब देखो ये जो गैमोपेटली है, ठीक है, इसको अब हम लोग तीन इंफ्रा क्लासेस में डिवाइड करते हैं, ठीक है, सॉरी तीन, ए, तीन सीरीज में डिवाइड करते हैं। से खांसी आ रहा है, उसकी वजह से प्रॉब्लम हो रहा है मुझे, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। देखो जो गैमोपेटाली है, ठीक है, ये वाला जो है, ठीक है, गैमोपेटाली जो है जिसमें पेटल्स प्रेजेंट हैं और फ्यूज्ड है, इसको हम लोगों ने तीन सीरीज में डिवाइड किया है। कौन कौन से ये तीन सीरीज हैं ये देख लेते हैं एक बार। पहला हो गया आपका इनफीरी, दूसरा हो गया बच्चे आपका हेट्रो, हेट्रोमेरी, तीसरा हो गया बच्चे आपका बाई कार, बाई कार्पेलेटी, बाई कार्पेलेट, ठीक है, तीसरा क्या हो गया बाई कार्पेलेट, ठीक है। इन्फीरी में क्या हो जाएगा, इंफीरियर गाइनोशियम, इसमें आ जाएगा आपका इंफीरियर गाइनोशियम। हेट्रोमेरी में आ जाएगा आपका सुपीरियर गाइनोशियम, ठीक है, और बाई कार्पेल, कार्पेलेट, कार्पेलेट में आ जाएगा, बाई कार्पेलेट में आ जाएगा सुपीरियर गाइनोशियम, इसमें भी आ जाएगा आपका सुपीरियर। चलो अब पॉजिटिव पॉइंट्स क्या हैं, पॉजिटिव पॉइंट्स ऑफ नेचुरल में, ठीक है, Bentham and Hooker classification system, ठीक है, Bentham and Hooker classification system का पॉजिटिव पॉइंट क्या है ये मैं बता देता हूं आप लोगों को, क्लियर है। देखो पहला पॉजिटिव पॉइंट ये है बच्चे, मोनोकॉट्स हैव, ठीक है, जो मोनोकॉट्स होते हैं have given the advance position, ठीक है, मोनोकॉस्ट को, मोनोकॉट्स को यहाँ पे एक एडवांस पोजीशन दिया गया है, ठीक है। Dicots have one order Ranales, dicots के पास यहाँ पे डाइकॉट्स हैव वन order, ये कौन सा order है बच्चे, Ranales, dicots have one order Ranales, ठीक है। अगर हम स्टडी करें, if we study the gynoecium, ठीक है, अगर हम लोग स्टडी करें किसको, गाइनोशियम को, अगर हम लोग स्टडी करें गाइनोशियम को, ठीक है, किसका? ऑफ रेनेल्स, ठीक है, गाइनोशियम रेनेल्स का हम लोग अगर स्टडी करें, गाइनोशियम ऑफ order रेनेल्स, ठीक है, तो इसमें ये शो करता है बच्चे सुपीरियर गाइनोशियम। क्या शो करता है ये? ये शो करता है सुपीरियर गाइनोशियम को। अब आपके क्वेश्चन में, आपके मन में तो आएगा ना सुपीरियर गाइनोशियम क्या होता है, ठीक है। एंड सुपीरियर गाइनोशियम जो होता है ये एक प्रिमिटिव कैरेक्टर है। ये क्या है बच्चे, एक सुपीरियर गाइनोशियम का प्रेजेंट होना ये एक प्रिमिटिव कैरेक्टर है। आ रही बात समझ में? अब देखो सुपीरियर गाइनोशियम क्या होता है। देखो दो तरह का गाइनोशियम मैं आपको बता देता हूं, एक होता है सुपीरियर, एक होता है इंफीरियर। एक और तरह का होता है लेकिन अभी आपको वो बताने की जरूरत नहीं है यहाँ पे। देखो ये ध्यान से देखो, ये मैं फ्लावर का स्ट्रक्चर बना रहा हूँ, ठीक है। इसमें ये स्टेमन पार्ट हो गया, ठीक है, ओवरी वगैरह तो मैंने दिखाई दिया आपको, ठीक है। <clears throat> ये स्टेमन हो गया। अब यहाँ से आपका ये कार्पेल लिखना हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे क्या निकला हुआ है, ये हो गया आपका सेपल, सॉरी पेटल हो गया, ये पेटल और ये सेपल हो गया, ठीक है। कार्पल और पिस्टल आपको बता ही दिया है मैंने, ठीक है। ये थैलेमस हो गया और ये पेडिसल, ठीक है। अब देखो ये जब गाइनोशियम है, अगर गाइनोशियम जितने भी फ्लोरल पार्ट्स हैं, ठीक है, जितने भी फ्लोरल पार्ट्स हैं वो ओवरी से नीचे हो, ठीक है, वो क्या हो, ओवरी से नीचे हो। ये क्या है आपका ओवरी है, ठीक है, इससे क्या है नीचे से निकल रहे हैं, जितने भी आपके फ्लोरल पार्ट्स हैं ये आपके ओवरी से नीचे से निकल रहे हैं, तो इसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे क्या है गाइनोशियम। ये तो गाइनोशियम है, ठीक है, बीच वाला क्या है गाइनोशियम, गाइनोशियम है। तो गाइनोशियम क्या है यहाँ पे सुपीरियर है, क्या बोलोगे इसको, सुपीरियर गाइनोशियम बोलोगे। आ रही बात समझ में, सुपीरियर गाइनोशियम, या फिर इसको आप बोल सकते हो हाइपोगाइनस फ्लावर, ठीक है, या फिर आप क्या बोल सकते हो इसको, हाइपोगाइनस फ्लावर बोल सकते हो। आ रही बात समझ में। अगर मान लो, ठीक है, एक और कंडीशन में बता देता हूं, और ये जो है सुपीरियर गाइनोशियम ये एक तरह का प्रिमिटिव कैरेक्टर है, ठीक है, जो कि डाइकॉट्स के order रेनेल्स में प्रेजेंट है, ठीक है, और मोनोकॉट्स में, ठीक है, ये मोनोकॉट्स को दिया गया था एडवांस पोजीशन, ठीक है, ये पॉजिटिव पॉइंट्स थे आपके Bentham and Hooker classification system के। अब देखो एक और गाइनोशियम मैंने बना देता हूं यहाँ पे, ठीक है, मैंने ये एक और गाइनोशियम बना दिया है, ठीक है। अब इसमें क्या होगा बच्चे, यहां पे आपको इस तरह से दिखेगा ओवरी, ठीक है, ये क्या ओवरी आपको इस तरह से दिख रहा है, ठीक है, और जितने भी फ्लोरल पार्ट्स हैं वो यहां से निकले हुए हैं। ये हो गया आपका सेपल, ठीक है, सेपल आपको दिख गया, इसके ऊपर क्या हो गया बच्चे, पेटल हो गया, ठीक है, इसके ऊपर मैंने पेटल बना दिया, और यहां पे मैंने बना दिया एंड्रोशियम, ठीक है, यहां पे मैंने बना दिया एंड्रोशियम, क्लियर है, एंड्रोशियम बना दिया। तो यहां पे क्या है, ये जो फ्लोरल पार्ट्स हैं, ये जो फ्लोरल पार्ट्स है बच्चे, ये क्या है, एबव।
एबव दी ओवरी है। ये फ्लोरल पार्ट्स क्या है बच्चे, एबव दी ओवरी है। तो इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, इसको बोल सकते हैं हम लोग सुपीरियर फ्लावर, इसको हम लोग बोल सकते हैं सुपीरियर फ्लावर, या फिर हम लोग बोल सकते हैं बच्चे एपीगाइनस, सुपीरियर फ्लावर, या फिर हम लोग क्या बोल सकते हैं इसको एपीगाइनस। आ रही है बात समझ में? या फिर हम लोग क्या बोल सकते हैं इसको एपीगाइनस। यहाँ पे जो फ्लोरल पार्ट्स हैं वो क्या हैं, सुपीरियर हैं, ठीक है, इसलिए हम लोग सुपीरियर फ्लावर बोल सकते हैं, या फिर इसको आप बोल सकते हो इंफीरियर गाइनोशियम। क्या बोल सकते हैं, इंफीरियर गाइनोशियम, क्योंकि आप देख ही रहे हो कि यहाँ पे जो गाइनोशियम है ये सारे फ्लोरल पार्ट से क्या है, नीचे है, ठीक है, ये जो गाइनोशियम है वो सारे फ्लोरल पार्ट से नीचे है, तो हम इसको क्या बोल सकते हैं, इंफीरियर गाइनोशियम। क्लियर है? <coughs> चलो अब देखो कुछ आपको ड्रॉबैक्स में बता देता हूँ Bentham and Hooker, Hooker classification system का, तो ध्यान से देखो। Drawback of Bentham and Hooker classification system, drawback of Bentham and Hooker classification system, ठीक है, इसका ड्रॉबैक क्या क्या है ये देख लेते हैं हम लोग। पहला जो ड्रॉबैक है बच्चे, फर्स्ट ड्रॉबैक आपको बता देता हूं मैं, नॉट बेस्ड अपॉन फाइलोजेनी, ठीक है, नॉट बेस्ड अपॉन फाइलोजेनी, ठीक है, यानी कि ये क्या है एक तरह से डेट इज इवोल्यूशनरी स्टडीज, इसको हम लोग बोलते हैं evolutionary study, not based upon the phylogeny, evolutionary study, ठीक है। सेकंड देखो, gyno, gymnosperms have given wrong position, gymnosperms को यहाँ पे gymnosperms have given wrong position, gymnosperms को यहाँ पे रॉन्ग पोजीशन दिया गया है। आ रही बात समझ में? एक तो ये बेस्ड नहीं था किस पे, फाइलोजेनी पे, दूसरा जिम्नोस्पर्म को यहाँ पे रॉन्ग पोजीशन दे दिया गया, क्लियर है, ठीक है। बिटवीन कहाँ पे, बिटवीन डाइकॉट्स और मोनोकॉट्स के बीच में, ठीक है। Because today we know gymnosperms are primitive than angiosperms, क्योंकि आप लोग आज हम लोग जानते हैं कि जिम्नोस्पर्म्स क्या है बच्चे, जिम्नोस्पर्म्स ज्यादा प्रिमिटिव है देन दी एंजियोस्पर्म्स। आ रही बात समझ में? एंजियोस्पर्म से ज्यादा प्रिमिटिव है जिम्नोस्पर्म्स, ठीक है। और देखो today we know that Orchidaceae family is all is a advance family, ठीक है। ये जो ऑर्किडेसी family है वो क्या है, एडवांस family है। <coughs> ऑर्किडेसी family यानी कि ऑर्किड, आ रही बात समझ में? ऑर्किडेसी family ये कैसी family है? <clears throat> एडवांस family है, but the position which was given in the Bentham and Hooker classification, ये कैसा दिया गया था? Bentham, Bentham and Hooker and Hooker classification में कैसा दिया गया था? बीएचसी में कैसा दिया गया था? ये से प्रिमिटिव बताया गया था, ठीक है, प्रिमिटिव बताया गया था। बेंथम एंड हुकर classification में इसे प्रिमिटिव कैरेक्टर बताया गया था, ठीक है। कुछ जो फ्लोरल कैरेक्टर्स हैं उनको नेग्लेक्ट किया गया, ठीक है, floral characters, floral characters neglected, ठीक है, नेग्लेक्ट किया गया और नॉट यूटिलाइज्ड, और not utilised in this classification. Floral characters neglected और not utilised in this classification system, इस classification system में, ठीक है। फिफ्थ पॉइंट क्या था बच्चे? Monocot families have not given right position. Monocot families को कोई भी राइट पोजीशन नहीं दिया गया, ठीक है। Monocot families have not given right position, ठीक है, मोनोकॉट फैमिलीज को राइट पोजीशन नहीं दिया गया यहाँ पे, क्लियर है। तो देखो जिम्नोस्पर्म जो है, ठीक है, ये किस पे बेस्ड नहीं है, not based upon the phylogeny. Gymnosperms have given wrong position, wrong position दिया गया इसका, ठीक है, इसको डाइकॉट्स और मोनोकॉट्स के बीच में रखा गया। जिम्नोस्पर्म जो है वो प्रिमिटिव कैरेक्टर है, ठीक है, मोर देन एंजियोस्पर्म्स, ठीक है, एंजियोस्पर्म्स से ज्यादा ये प्रिमिटिव कैरेक्टर है। ऑर्किडेसी family जो है उसे एडवांस family बताया गया, जबकि ये बेंथम एंड हुकर classification में, ठीक है, अगर हम लोग जानते हैं आज के डेट में तो ऑर्किडेसी कैसा है, एडवांस family है, लेकिन अगर Bentham and Hooker classification system देखें तो वहां पे कैसा बताया गया है, प्रिमिटिव कैरेक्टर बताया गया है। अगर हम लोग फ्लोरल कैरेक्टर्स की बात करें बच्चे तो उसको नेग्लेक्ट किया गया है और not utilised in this classification system. लेकिन मोनोकॉट फैमिलीज के पास क्या है, have not given right position, monocot families को कोई भी राइट पोजीशन नहीं दिया गया यहाँ पे। तो ये सारे क्या थे, ड्रॉबैक थे इस classification system के, Bentham and Hooker classification system के, ठीक है। <clears throat> चलो नेक्स्ट पे चलते हैं अब हम लोग। हाँ, अब मैं आपको फोर्थ बता देता हूँ, ये फोर, जो नेक्स्ट पॉइंट है, ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट बता देता हूँ। लास्ट पॉइंट जो था आपका फाइलोजेनेटिक, ये ध्यान से सुनो, phylogenetic classification system, phylogenetic classification system.
ठीक है, phylogenetic classification system based upon two dimensional and one D, ठीक है। ये किस पे बेस्ड है बच्चे? ये बेस्ड है एक तो टू डी पे, ठीक है, टू डी classification system पे आप लोगों को बताया था ना टू डी कैसे हुआ, प्लस वन डी पे भी बेस्ड है, ठीक है। वन डी मतलब क्या हो गया आपका फाइलोजेनी, ठीक है। ये सारे इंक्लूडेड तो हैं टू डी वाले, टू डी classification system तो पूरा इंक्लूडेड है, लेकिन अलग से इसमें एक और वन डी जोड़ दिया गया जिसको बोलते हैं हम लोग फाइलोजेनी, ठीक है। इसलिए इस classification system को हम लोग क्या बोल सकते हैं, फाइलोजेनिक जेनेटिक classification system को थ्री डी classification system. क्या बोल सकते हैं बच्चे इसको हम लोग? थ्री डी classification system, ठीक है। इसको हम लोग बोल सकते हैं three D classification system. Clear है? अब देखो जो टर्म है फाइलोजेनी, ठीक है, जो टर्म है फाइलोजेनी, ठीक है, इसको दिया था लैमार्क ने, ठीक है। इसको क्या किसने दिया था? इसको दिया था लैमार्क ने, ठीक है। टर्म फाइलोजेनी किसने दिया था? लैमार्क ने दिया था। कॉन्सेप्ट जो है फाइलोजेनी का, कॉन्सेप्ट ऑफ फाइलोजेनी ये दिया था हैकल ने। कॉन्सेप्ट जो है फाइलोजेनी का उसे दिया था हैकल ने, ठीक है। कॉन्सेप्ट जो है फाइलोजेनी का वो वो किसने दिया था? हैकल ने दिया था। आ रही है बात समझ में आप लोगों को? कॉन्सेप्ट फाइलोजेनी का किसने दिया था? हैकल ने दिया था। चलो अब देखो जो साइंटिस्ट एसोसिएटेड है इस सिस्टम से, scientist associated with with this system, जो साइंटिस्ट एसोसिएटेड है इस सिस्टम से वो कौन कौन से साइंटिस्ट है ये देख लेते हैं। पहले जो साइंटिस्ट है बच्चे वो हैं एक आपके इकलर, ठीक है, Engler and Prantl, Engler and Prantl हो गए, ठीक है, हचिनसन हो गए, हचिनसन हो गए एंड तख्ताजन, एंड तख्ताजन, ठीक है। जो, जो इकलर हैं, ठीक है, ये जो इकलर हैं बच्चे, ये पायनियर वर्क किया था इन्होंने। इन्होंने क्या किया था? इन्होंने पायनियर वर्क किया था, ठीक है। सबसे पहला वर्क इन्होंने किया था, इसमें फाइलोजेनेटिक classification system को भी इंक्लूड किया था। सेकंड आपके इंगलर एंड प्रांटल हो गए, थर्ड हो गए हचिनसन और फोर्थ हो गए तख्ताजन, ठीक है। इन दोनों लोगों ने जो classification system दिया था, ठीक है, more evolutionary advance classification system given by these scientist, ठीक है, इन्होंने मोर इवोल्यूशनरी classification system दिया था, मोर इवोल्यूशनरी advance classification system, more evolutionary advance classification system given by these scientist, ठीक है, इन्होंने more evolutionary advance classification system दिया था इन साइंटिस्ट ने। आ रही बात समझ में बच्चों? चलो बहुत अच्छी बात है। अब देखो इंगलर एंड प्लांटल की बात कर लेते हैं यहाँ पे। Engler and Prantl classification system, इनका क्या काम था? Engler and Prantl classification system का इन्होंने पब्लिश किया था, published in, published in Die Natural Lichen, published in Die Natural, Natural Lichen, ठीक है, पी प्लेंजन फैमिलियन, ठीक है, इस बुक में इन्होंने पब्लिश किया था। किस बुक में पब्लिश किया था? डाई नेचुरल, मतलब कि इसके थ-, ट्वेंटी थर्ड वॉल्यूम में पब्लिश किया था, ट्वेंटी थर्ड वॉल्यूम में इस इन्होंने पब्लिश किया था, ठीक है। और इन्होंने, ए, डिवाइड किया था बच्चे, ये डिवाइड किया था इन्होंने, डिवाइडेड एम्ब्रियोफाइटा, किसको डिवाइड किया था? एम्ब्रियोफाइटा को, ठीक है, इनटू टू सब डिविजन्स, किसमें? दो सब डिविजन्स में, ठीक है। एम्ब्रियोफाइटा को दो सब डिविजन्स में डिवाइड किया था। पहला जो सब division था बच्चे, ठीक है, वो था आपका जिम्नोस्पर्मी। पहला सब division क्या था? पहला था आपका जिम्नोस्पर्मी, ठीक है। दूसरा जो सब division था वो था आपका एंजियोस्पर्मी, ठीक है। दूसरा जो सब division था वो क्या था? एंजियोस्पर्मी, ठीक है। जो एंजियोस्पर्मी है, ठीक है, जो एंजियोस्पर्मी है इसमें तो एक आ जाएगा आपका मोनोकॉटिलेडनी, एंजियोस्पर्मी में एक आ जाएगा बच्चे आपका ये मोनोकॉटिलेडनी, ठीक है, और दूसरा आ जाएगा आपका डाइकॉटिलेडनी। दूसरा क्या आ जाएगा आपका? डाइकॉटिलेडनी, मोनोकॉटिलेडनी एंड डाइकॉटिलेडनी, ठीक है। मोनोकॉटिलेडनी में टोटल आपके 14 ऑर्डर्स आ जाएंगे और डाइकॉटिलेडनी में आपके 44 ऑर्डर्स आ जाएंगे, ठीक है, 44 ऑर्डर्स आ जाएंगे। ये जो डाइकॉटिलेडनी में 44 ऑर्डर्स आ रहे हैं बच्चे, इसके भी दो सब क्लासेस होंगे, ठीक है, इसके भी आपको दो सब क्लासेस मिलेंगे, ठीक है, इसके भी आपके टू सब क्लासेस होंगे।
ठीक है, मैं नेक्स्ट पेज पे आपको दिखा देता हूँ, एक बार फिर से सुन लो। जो इंगलर एंड प्रांटल ने Classification System दिया था, ठीक है, ये पब्लिश किया गया था इन डाई नेचुरलाइकेन <coughs> पी फ्लेंजन फैमिलिनी, ठीक है, इसमें ट्वेंटी थर्ड वॉल्यूम में, और डिवाइड, इन्होंने डिवाइड किया था एम्ब्रियोफाइटा को, ठीक है, ऐसे प्लांट जो कि एम्ब्रियो जिसमें फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है, एम्ब्रियोफाइटा को दो सब division में डिवाइड किया था, एक था जिम्नोस्पर्मी, दूसरा था एंजियोस्पर्मी। फिर एंजियोस्पर्मी को डिवाइड किया मोनोकॉटिलिडनी में और डाइकॉटिलिडनी में। मोनोकॉटिलिडनी में 14 ऑर्डर्स बताया और डाइकॉटिलिडनी में 44 ऑर्डर्स बताया इन्होंने। क्लियर है? आ रही बात समझ में बच्चे आप लोगों को? <coughs> आपको बात समझ में आ रही है बच्चों? एक बार क्लियर कर दो। चलो एक बार मैं जल्दी से रिवाइज करवा देता हूँ, क्विक रिवीजन करवा देता हूँ, इसके फिर आगे चलते हैं हम लोग, ठीक है। चलो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। दो सब क्लासेस थे, एक था आपका, एक था आपका आर्किक्लेमाइडी, ठीक है, एक था आपका आर्किक्लेमाइडी, आर्किक्लेमाइडी था, और दूसरा जो सब class था बच्चे वो था आपका मेटाक्लेमाइडी, मेटाक्लेमाइडी था दूसरा class. क्लियर है? जो आर्किक्लेमाइडी था उसमें दो टू हंड्रेड वन फैमिलीज थी, इसमें 201 फैमिलीज थी, ठीक है। और इसमें जो था बच्चे, इसमें आपके 57 फैमिलीज थे, ठीक है, इसमें आपके 57 फैमिलीज थे। आ रही बात समझ में? इसमें आपके 57 फैमिलीज थे, ठीक है। ये दो सौ वन, दो सौ एक फैमिलीज थी, ये आपकी इसमें जो था, ठीक है, एक क्लेमाइडी में क्या था कि आपके जो पेटल्स थे वो फ्री थे, और इसमें जो मेटाक्लेमाइडी में था बच्चे, पेटल्स जो थे वो फ्यूज्ड थे, ठीक है। तो इसलिए हम लोग इसको बोल सकते हैं ए पेटली, ए पेटली भी बोल सकते हैं। और इसको क्या से बोल सकते हो बच्चे, सिन मतलब क्या होता है, फ्यूज्ड, तो सिन पेटली, सिम पेटली, ठीक है, सिम पेटली भी बोल सकते हैं। क्लियर है? अच्छा, इसका पॉजिटिव पॉइंट क्या था ये बता देता हूं मैं आप लोगों को। इसका जो पॉजिटिव पॉइंट था, ठीक है, पॉजिटिव पॉइंट पहला ये था, gymnospermy have placed in primitive position, ठीक है, जिम्नोस्पर्मी को इसने प्लेस किया था, प्लेस्ड इन Primitive position, Gymnospermae को प्लेस किया था इन्होंने प्रिमिटिव पोजीशन पे, ठीक है। अच्छा, ड्रॉबैक क्या था इसका? ड्रॉबैक मैं आप लोगों को बता देता हूं। ड्रॉबैक ये था बच्चे, मोनोकॉट्स जो थे ये आर एडवांस, ठीक है। इसमें मोनोकॉट्स क्या थे? मोनोकॉट्स को बता दिया इसने कि ये एडवांस थे, ठीक है। लेकिन इंगरल एंड प्लांट।